शुरू करते हैं। सो, ये बेसिकली हमारी Marathon होने वाली है। Marathon का मतलब है कि क्लास दो घंटे चलेगी, दो से ढाई भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप कितनी देर बैठोगे, मैं उतनी देर पढ़ाऊंगा। उसके साथ साथ आप लोगों को पता है मैं unacademy पे नंबर वन एजुकेटर हूं, तो आप unacademy पे मुझे फॉलो कर लीजिए। अभी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं क्यों, क्योंकि आप लोगों को पता है कि अभी exam है, उसकी डेट्स किसी भी टाइम पे अनाउंस हो सकती है। तो आप सब्सक्राइब करने के लिए इस रेफरल कोड को यूज कर सकते हो, इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। साथ में आप अपने क्रेडिट्स यूज करोगे तो उससे दस परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाएगा। ठीक है, ये आपकी इन्वेस्टमेंट है। ईएमआई पे भी यूज कर सकते हो, आप मंथली पे करना चाहते हो वो पे कर सकते हो। और इस टाइम पे unacademy का एक ऑफर चल रहा है कि अगर आप छह या बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो उसके साथ आपको टू मंथ का सब्सक्रिप्शन है वो एक्स्ट्रा मिल जाएगा। ठीक है, मैं आपको पूरा पेपर वन और पेपर टू है वो करवाता हूं, वहां से जाके आप इसको अच्छे से कवर कर सकते हो। ये देखिए, सिक्स मंथ का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो भी दो महीने का एक्स्ट्रा है, और अगर ट्वेल्व मंथ का लेते हो तो भी दो महीने का एक्स्ट्रा ही मिलता है। ठीक है, कल भी काफी सारे बच्चों ने सब्सक्रिप्शन लिया था। अभी मैं इस वजह से बता रहा हूं क्योंकि पंद्रह जुलाई को है वो प्राइसेस है क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। तो ऐसा ना हो कि आपको ज्यादा प्राइस में खरीदना पड़े। अगर आप लेना चाहते हो तो आप पहले पहले ले लीजिए। ओके, सो एक बार कमेंट में आ जाइए सारे बच्चे जल्दी से, बस एक बार हेलो हाय कर दीजिए कौन कौन आ गया है, और फिर हम धमाकेदार तरीके से अपनी क्लास को शुरू करेंगे। So this class is basically going to be higher education. जल्दी से आ जाइए फटाफट से, Higher Education शुरू करेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, पहले आपसे प्रॉमिस करता हूं कि जितनी चीजें पढ़ाऊंगा ना, सिर्फ पढ़ाऊंगा नहीं, याद करवा दूंगा। बस आपने पूरा ध्यान से सुनना है, एक एक चीज को नोट डाउन करना है और अपनी कॉपी अच्छे से बना लेनी है। ठीक है, अगर आपने पहले से नोट्स बना रखे हैं तो वो जरूर खोल के रखिएगा। अगर आपने पहले, ठीक है जी, तो आप उन नोट्स को भी खोल के रखिए। चले तो देखिए हमारा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। सो Higher Education में पहले तो हमारा बेसिक टारगेट है, हम प्री इंडिपेंडेंस को टारगेट करेंगे। ठीक है जी, मैं आपको पहले बता देता हूं, डिपेंड करता है कि कोई टॉपिक है वो कितना टाइम लेता है। Pre independence, pre independence को टारगेट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अगर ये जल्दी हो गया तो इसके बाद फिर पोस्ट इंडिपेंडेंस को भी शुरू करेंगे। ठीक है, अगर ये कंप्लीट नहीं होता तो डे आफ्टर टुमारो, मतलब कल के बाद मोस्ट प्रोबेबली सैटरडे को एक और Marathon लेके उसमें पोस्ट इंडिपेंडेंस भी आप लोगों का कवर करवा दूंगा। और आप लोगों को यह पता है कि इन दोनों में से एक क्वेश्चन यहां से आएगा और एक क्वेश्चन यहां से आएगा, तो ये दो नंबर है, डेफिनेटली किसी ना किसी शिफ्ट में आप लोगों को पता चल जाएगा।
ठीक है, किसी ना किसी शिफ्ट में आपको क्वेश्चन है वो यहां से जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है जी, सबसे पहले हम शुरुआत कहां से करेंगे पहले वो देख लीजिए। शुरुआत करते हैं पहले, शुरुआत <clears throat> देखिए एक चीज जो आपको बहुत ज्यादा पूछी जाती है वो पूछी जाती है ईयर्स, क्योंकि Higher Education ऐसी यूनिट है बच्चे जिसमें आपको कंसेप्ट कोई नहीं पूछा जाता। ठीक है जी, जिसमें आप लोगों को कोई कंसेप्ट वगैरह नहीं पूछा जाता, आपको यह नहीं पूछा जाता कि ये कंसेप्ट कौन सा है, क्योंकि कंसेप्ट कोई है ही नहीं। अगर आप होलिस्टिक डेवलपमेंट को छोड़ दो, अगर आप मतलब दो तीन चीजों को छोड़ दो, एनवायरमेंट एजुकेशन को छोड़ दो या सस्टेनेबल डेवलपमेंट को छोड़ दो, तो ज्यादा स्टैटिक पोर्शन ही है, तो स्टैटिक पोर्शन को ही याद करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम समझेंगे क्रोनोलॉजी। सबसे पहले हम समझेंगे क्रोनोलॉजी। पहले फटाफट से आप जितने सिस्टम आए हैं, ठीक है, उनके नाम लिख लीजिए। देखिए शुरुआत कहां से हुई थी, सबसे पहले क्या आया था, कौन बताएगा? Let's check आपको कितना याद है। सबसे पहले कौन सा कमीशन आया था ये आपने बताना है। सबसे पहले आया था चार्टर एक्ट, चार्टर एक्ट 1813। सबसे पहले कौन सा आया था? चार्टर एक्ट आया था। मैंने बोला कि सबसे पहले आपको क्या लगा, हम बोलते ना चांटा लगा, हाय लगा, वो नहीं, कांटा लगा नहीं, चांटा लगा। उसके बाद इसके 10 साल के बाद, मतलब 10 लिख लीजिए, स्पेलिंग क्या है, E L Elphinstone, Elphinstone report आई इसके 10 साल के बाद, कब? 1823 में। कब आई? 1823 में। ठीक है जी, कब आई थी? 1823 में आई थी। 1823 में ही सेम इसी ईयर में, मैं ऐसे सिंबल बना देता हूं कि सेम इसी ईयर में एक जनरल कमेटी बनाई गई थी पब्लिक इंस्टीट्यूशंस में। ठीक है, मैं सिर्फ इसको जनरल कमेटी लिख देता हूं, जनरल कमेटी, ये भी 1823 में ही बनाई गई थी। एक जनरल कमेटी आई थी, general committee on public institution आई थी, ये भी सेम ईयर में आई थी 1823 में। जनरल कमेटी आई थी, ये भी 1823 में ही आई थी। जनरल कमेटी के 12 साल बाद बारह साल के बाद क्या आया था? मैकॉलेज मिनट। पहले लिखो सारे, फिर एक पूरी कहानी के थ्रू याद करवा दूंगा। मैकॉलेस मिनट्स 1835 में कब आया? मैकॉलेस मिनट आया बच्चे 1835 में। पहले सिर्फ देखो लिखो, मैं फिर से बता रहा हूं, पहले मुझे 10 मिनट में यह लिख देने दीजिए, उसके बाद इसकी पूरी राम कहानी है वो आपको बताऊंगा, ठीक है, याद भी कर लेंगे साथ ही साथ। मैकॉलेस मिनट आया, मैकॉलेस मिनट के बाद फिर क्या आया था? मैकॉलेस मिनट के बाद बताइए, मैकॉलेस मिनट के बाद क्या आया था? Woods dispatch 1854, Woods dispatch 1854, अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ चौवन में क्या आया था? वुड्स डिस्पैच आया था। वुड्स डिस्पैच के बाद कितने हो गए ये 18, मैं यहां पे लिखता हूं 35, तो यहां पे मैंने 19 लिख दिया, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा याद रहे कि कितने कितने साल के बाद आए, ठीक है, ये भी एक तरीका होता है चीजों को याद करने का। इसके बाद फिर आया था Hunter commission. Hunter commission, Hunter commission कब आया था? बयासी और तिरासी में। कितना हो गया? मतलब 26, 28 हो गया ना, इसके 28 साल के बाद कौन सा आ गया था फिर? फिर Hunter commission, sorry Hunter commission आया था। हंटर कमीशन के बाद फिर कौन सा आया था? यूनिवर्सिटी कमीशन। कब आया था? 1902 में, ठीक है। इसके दो तीन ईयर हैं, 1901 भी है, 1902 भी है, 1904 भी है, ठीक है। मैंने फिलहाल इसमें 1902 लिख दिया, मैंने इसको फिलहाल 1902 लिख दिया, ठीक है। वैसे आपको पता है कि इसके तीन ईयर थे, ठीक है, कब बना था, कब इसको फॉर्म किया था, कब ये एक्ट बना था, ठीक है, वो जब पढ़ेंगे तब इसको डिटेल में समझेंगे। 1902 में ये आया था। उसके बाद आया था नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन। इसके बाद national council of education, of education कब आया था? 1905 में। 1905 में और भी काफी इवेंट हुए थे, ठीक है, जैसे पार्टीशन हुई थी, ठीक है, बंगाल की पार्टीशन हुई थी, और उस टाइम पे बहुत सारी चीजें और भी आई थी। क्लियर? 1905 में नेशनल काउंसिल फॉर एजुकेशन।
Resolution on education policy, इसके बाद फिर रेजोल्यूशन ऑन एजुकेशन पॉलिसी ये कब आया था? ये आया था 1913 में, 1913, 1913 में। ये कब आया? ये 1913 में आया। उसके बाद 1917 में आया था सैडलर कमीशन। उसके बाद आया सैडलर कमीशन, कब आया? 1917 में। सैडलर कमीशन कब आया? 1917 में। उसके बाद 1917 के बाद एक हरतोग कमेटी बनाई गई। मैं इस साइड को चला देता हूं इसको थोड़ा सा। हरतोग कमेटी बनाई गई। हरतोग कमेटी कब आई थी? इसके 12 साल के बाद, दैट इज 1929, 1929 में, 1929 में हरतोग कमेटी बनाई थी। हरतोग कमेटी के बाद सप्रू कमीशन, सप्रू कमेटी थी आई थिंक, या सप्रू कमेटी, सप्रू कमेटी 1934 कब आई थी? 1934 में सप्रू कमेटी, प्रीति सप्रू बोल लो। उसके बाद है Abbott Wood report, Abbott Wood report that is basically 1937। ये कब आई थी? 1937, 1937 में। उसके बाद वर्दा कमेटी 1937 सेम ईयर में, और लास्ट में आई थी आपके पास सार्जेंट रिपोर्ट 1944, 1944। जल्दी से इसको लिखो पहले, लिख लिया सभी ने? बन गया पूरा चार्ट? ठीक है, चलो अब थोड़ा सा इसका मेकअप कर देते हैं ताकि आपको थोड़ा सा पता रहे, आप आइडेंटिफाई करने में आपको कोई दिक्कत ना आए।
लो जी, एक आधा क्वेश्चन तो आपका यहीं से बन जाएगा, एक आधा क्वेश्चन तो आपका यहीं से बन जाएगा। फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट मार लीजिए, फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है जी। तो पहले तो इसको नोट डाउन करो, पहले तो इसको नोट डाउन करो। कंटेंट हिंदी में, अरे भाई ये हिंदी में ही है नाम, इनके नाम को मैं हिंदी इंग्लिश में क्या बताऊं, आप खुद बताइए। नाम का मतलब क्या हुआ? मेरा नाम तो तलवीर हिंदी इंग्लिश तमिल फारसी सब में एक ही है, मेरा एक ही नाम है, ठीक है। इस वजह से इसको ज्यादा दिल पे मत लीजिए। <clears throat> चलिए रिकॉल करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, रिकॉल करने की कोशिश करते हैं। <clears throat> Charter Act, Elphinstone report, General Committee, Macaulay's minute, Wood's dispatch, Hunter Commission, University Commission, National Council of Education, Resolution on Policy Education, Sadler Commission, Hartog Committee, Sapru Committee, Abbott Wood, Wardha Commission और सार्जेंट रिपोर्ट। हो गया याद? मुझे पता बहुत सारे बच्चों को ये याद होगा, बहुत सारे बच्चों को ये आता होगा। अब एक एक करके इन चीजों को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है जी, एक एक करके इन चीजों को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है जी। एक एक रिपोर्ट को पढ़ूंगा और फिर एक एक करके आप इसको नोट डाउन करो। सबसे पहले क्या आया था आप नहीं बताना, ठीक है, आप लोग ही बताओगे। सबसे पहले क्या आया था? सबसे पहले क्या आया था? सबसे पहले आया बच्चे चार्टर एक्ट।
चार्टर एक्ट 1813। मतलब जब तुम तेरह साल के थे तो तुम्हारी मम्मी ने तुम्हें काम बोला, तुमने बोला मम्मी मैं नहीं करूंगा, मम्मी बोली कोई बात नहीं बेटा, और कान के नीचे पड़ा चांटा। तो इससे क्या याद रखना है, तेरह साल की उम्र में चांटा लगा। चांटा लगा मतलब 1813 में चार्टर एक्ट आया। अब चार्टर एक्ट का पर्पस क्या था? To spread scientific knowledge in British India, in British India scientific knowledge को स्प्रेड करना इसका मेन पर्पस था। ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक क्लॉज ऐड हुआ था 1813 में, कौन सा? चार्टर, जिसमें क्या बोला था, कितना पैसा दिया जाएगा बच्चे, कितने पैसे की बात हुई थी? Less than one lakh, less than one lakh for Christianity, less than one lakh, एक लाख से कम पैसा बोला गया था। एक्ट में अप्रूव कर दिया गया था कि एक लाख से कम पैसे दे दिए जाएंगे, आप अपने जो मिशनरीज हैं उनको क्या करो, आप बढ़ाते रहो। ठीक है, क्रिश्चियनिटी को यहां पे बढ़ाने की बात की गई थी। इसी दौरान 1817 में क्या एस्टेब्लिश किया गया था? हिंदू कॉलेज। कौन सा? हिंदू कॉलेज एस्टेब्लिश किया गया था। 1817 में हिंदू कॉलेज को एस्टेब्लिश किया गया था, हिंदू कॉलेज एस्टेब्लिश किया गया था, जो 1885 में प्रेसिडेंसी कॉलेज बन गया था, प्रेसिडेंसी कॉलेज बन गया था, और यही 2010 में प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी बन गया था। प्रेसिडेंसी कॉलेज बन गया था और प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी बन गया था। सॉरी, पिचासी नहीं पचपन में, पचपन है, ठीक है, ये 1855 है। तो इसी तरीके के स्टैटिक पोर्शन आपने याद रखने हैं, ठीक है। आज पहले मैंने सोचा था मैं स्लाइड के थ्रू ही पढ़ाऊंगा, एक्चुअली स्लाइड्स के थ्रू जब पढ़ाते हैं ना तो ना चीजें उतनी याद नहीं रहती, लिख रहा हूं तो आपको ज्यादा याद रहेगा, ठीक है। स्लाइड्स के थ्रू तो किताब वाला काम हो जाता है, इस वजह से मैंने सोचा था कि अब स्लाइड वाला काम नहीं करेंगे, अब इसी तरीके से पढ़ाएंगे। अब जब चांटा लगा, चार्टर एक्ट है, चार्टर एक्ट के बाद जब चांटा लगा ना तो आपको गुस्सा आ गया, आपको गुस्सा आ गया, आप ना गली में चले गए। जब आप गली में चले ना तो वहां पे आपने क्या देखा, एक हाथी देखा। क्या देखा? एक हाथी देखा। एल्फिस्टोन रिपोर्ट 1823, आपने क्या देखा? एक हाथी देखा। अब एलिफेंट रिपोर्ट मत बोल देना, ठीक है, इसको एलिफेंट, एलिफेंट देखा। एल्फिस्टोन रिपोर्ट। अब देखिए एल्फिस्टोन रिपोर्ट में ना काफी सारी चीजें आ गई। पहला तो इसने बोला appointment of district examiner office, appointment of district examiner officer, ठीक है। सबसे पहला काम इन्होंने यही किया कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कंसेप्ट है वो दिया। दूसरा क्या बोला गया कि टीचर्स को ट्रेनिंग दो, ट्रेनिंग टू टीचर्स। क्या करो जी, टीचर्स को ट्रेनिंग भी दो। और सुपरविजन का कंसेप्ट भी दिया, स्कूल सुपरवाइजर, मतलब इसने थोड़ा बहुत काम किया, स्कूल सुपरवाइजर्स की यहां पे बात की गई। इसके बाद ये 1823 में आया, 1834 में एल्फिस्टोन इंस्टीट्यूशन सेटअप किया गया। कहां पे? बॉम्बे में। एल्फिस्टोन इंस्टीट्यूशन सेटअप किया गया कहां पे? बॉम्बे में। कहां पे सेटअप किया गया था? बॉम्बे में सेटअप किया गया था। और उसके साथ ये एक न्यू एरा हुआ, ठीक है, यहां से एक न्यू बिगिनिंग हुई।
यहां से एक न्यू बिगिनिंग हुई। और 1835 में क्या हुआ था? 1835 में, 1835 में एल्फिस्टोन कॉलेज, एक तो एल्फिस्टोन कॉलेज सेम वही बॉम्बे में, और इसके साथ कलकत्ता मेडिकल कॉलेज को एस्टेब्लिश किया गया। क्या किया गया? कलकत्ता मेडिकल कॉलेज को एस्टेब्लिश किया गया। और ये जो कॉलेज है ना, ये ओल्डेस्ट कॉलेज है किसका? बॉम्बे यूनिवर्सिटी का। बॉम्बे यूनिवर्सिटी का one of the oldest college है। बॉम्बे यूनिवर्सिटी का one of the oldest college है ये, one of the oldest college of Bombay University. Clear है जी? आगे चलें। अरे थोड़ा कमेंट में आओ। देखो बारह सौ, 1250 लोग लाइव हैं और सिर्फ 936 लाइक हैं, तो बाकी लोगों ने क्या, क्या सोच के लाइक नहीं किया, पहले ये बताओ। मतलब क्या सोच के आए थे कि सरदार बहुत खुश होगा, शाबाशी देगा। चलिए ये हो गया। अब देखो, आप हाथी से जब उतरे, जब हाथी से उतरे ना, उस टाइम पे एक और कमेटी बनाई गई, तीसरी general committee on public instruction, public instruction 1983, instruction 1823, 1823 में, ठीक है। ये एक कमेटी और सेटअप की गई, ये एक और कमेटी सेटअप की गई। अब जो ये कमेटी सेटअप की गई थी, इसमें एक ऐसा एजुकेशन सिस्टम डेवलप किया गया था जिसको डोमिनेट कौन कर रहा था? Dominated by, dominated by western education.
समझ रहे हो ना? यहां पर एक फाइट शुरू हो गई, यहां पर ना एक लड़ाई शुरू हो गई, लड़ाई शुरू हो गई। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई ये बोलते थे कि हम ओरिएंटलिस्ट बोलते थे कि हमें ओरिएंटल एजुकेशन की बात करनी है, ये वाले बोलते थे कि नहीं हमें वेस्टर्न एजुकेशन की बात करनी है। तो ये जो ओरिएंटल था मतलब ओरिएंटल एजुकेशन, और ये जो दूसरे कौन से थे, एंजलिस्ट, एंजलिस्ट एजुकेशन है, यहां पे डिस्प्यूट हो गया। यहां पे क्या हो गया बच्चे, डिस्प्यूट हो गया। ये बोले कि नहीं हम ओरिएंटल एजुकेशन को प्रमोट करेंगे, ये बोले नहीं हम एंजलिस्टिक एजुकेशन को प्रमोट करेंगे। मतलब वही प्रॉब्लम आ गई कि एक बोलते हैं कि हम ट्रेडिशनल एजुकेशन को प्रमोट करेंगे, दूसरे बोले कि नहीं नहीं हम दूसरी एजुकेशन को प्रमोट करेंगे। तो अब यहां पर जो लड़ाई हो गई, उस लड़ाई को खत्म करने के लिए कौन आया? उस लड़ाई को खत्म करने के लिए कौन आया? मैकॉले's मिनट। ये लड़ाई खत्म करने के लिए कौन आया? मैकॉले। मैकॉले, मैकॉले एक बंदे का नाम है, 1835 में आया। अब मैकॉले ने ना काफी सारी चीजें बताई। मैकॉले एक ऐसा इंसान आया जिसने सोचा कि यार अब ये जो लड़ाई है ना ये बहुत बढ़ रही है, ये जो लड़ाई है ना वो काफी बढ़ चुकी है, अब इसका किसी तरीके से सोल्यूशन ढूंढा जाए। उसने बोला कि पहले तो डिफ्यूजन होना चाहिए, डिफ्यूजन ऑफ इंग्लिश एजुकेशन। मतलब ये बंदा क्या प्रमोट करना चाहता था, ये वेस्टर्न को ही प्रमोट करना चाहता था। बट हां, इसने ना एक काम और किया जिसके लिए ये फेमस था। इसने इनफिल्ट्रेशन थ्योरी को इंट्रोड्यूस किया। इसने इनफिल्ट्रेशन थ्योरी को इंट्रोड्यूस किया। अब ये इनफिल्ट्रेशन थ्योरी क्या होती है वो बताता हूं। इसको इनफिल्ट्रेशन थ्योरी लेके आने की जरूरत इस वजह से पड़ी, इसे लगता था कि जो इंडिया का एजुकेशन सिस्टम है ना, मतलब जो एजुकेशन सिस्टम इस टाइम पे है वो ना अनहोली है, अनसाइंटिफिक है। इसको ऐसा लगा कि ये जो अभी का एजुकेशन सिस्टम है ना वो अनहोली है, अनसाइंटिफिक है, मतलब वो उतना आगे नहीं बढ़ पाएगा जिसकी वजह से हम इस चीज को आगे बढ़ाएं। तो इसने इनफिल्ट्रेशन थ्योरी का मतलब कि कुछ अपर क्लास के लोगों को एजुकेशन दो, अपर क्लास के लोगों को पढ़ा दो आप। ये इनफिल्ट्रेशन थ्योरी क्या बोलती थी कि आप अपर क्लास के लोगों को पढ़ा दो, वो धीरे धीरे अपने आप लोअर क्लास को पढ़ा देंगे। सीधे से शब्दों में आप इसको ऐसे समझ लीजिए, ट्रिकल डाउन टू मासेस, मतलब इसने बोला it will work on trickle down to masses. ये क्या बोलता था कि भाई हमारी जो एजुकेशन है उसको धीरे धीरे करके हम चेन सिस्टम चला देंगे, एक शेयरिंग is caring वाला सिस्टम है वो होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसका ये ना बड़ा तेज बंदा था। इनफिल्ट्रेशन थ्योरी में ये ऐसे लोगों को चाहता था जो कलर में क्या होंगे, कलर में इंडियन होंगे बट ब्लड में अंग्रेज होंगे। मतलब इस बंदे ने जो पढ़ाई की बात की, इस बंदे ने जो एजुकेशन को बढ़ावा देने की बात की, वो भी किस लिए की? वो भी इसलिए की कि भाई हम ऐसे लोगों को लेके आएंगे जो होंगे तो इंडियन बट वो काम हमारे लिए करेंगे, कि वो काम हमारे लिए करेंगे और कुछ हो ना हो ये वाला काम करेंगे। और इसी दौरान इंग्लिश कौन सी लैंग्वेज बन गई? Court language. और कौन सी लैंग्वेज अबॉलिश हो गई? पर्शियन। पर्शियन लैंग्वेज को क्या कर दिया? अबॉलिश कर दिया। पर्शियन लैंग्वेज को क्या कर दिया? एक तरीके से खत्म ही कर दिया। पर्शियन लैंग्वेज थी जो चल रही वो एकदम से खत्म हो गई। जो बुक्स थी वो फ्री में पब्लिश हुई किसके लिए? इंग्लिश वाली। और इंग्लिश के लिए फंड्स भी ज्यादा मिलने लगे। मतलब ये बंदा आया, इन्होंने, इसने बस अंग्रेजों के लिए काम किया जितना भी किया था, इंग्लिश के लिए मोर फंड्स, कि हम जो ज्यादा फंड्स देंगे वो किसके लिए देंगे? वो इंग्लिश के लिए ही दिया जाएगा। बहुत लो कॉस्ट पे पब्लिशिंग हो जाएगी। इसी दौरान 1849 में जेडी बैथन ने कौन सा कॉलेज फाइंड आउट किया? Bethune college. कौन सा कॉलेज फाइंड आउट किया गया? सॉरी, बेथन स्कूल था, not college, Bethune school. ठीक है, यह भी इंपॉर्टेंट है। 1849 की बात हो रही है। 1849 में बेथन कॉलेज को ढूंढा गया था।
ठीक है जी। तो ये सारी चीजें किसने कर दी? ये सारी चीजें मैकॉले ने कर दी। ठीक है, इस तरीके से नोट्स में आपको कोई दिक्कत तो नहीं आ रही? ठीक है, मैं फ्लो चार्ट की फॉर्म में इस वजह से बना देता हूं क्योंकि मैं खुद ऐसी नोट्स बनाता था। ठीक है, प्लीज आप बता दीजिए कि इस तरीके से आपको समझ आ रहा है ना, मतलब आपको समझ आना चाहिए या फिर मैं एक दो तीन पॉइंट करके लिखूं, पहले ये बताओ इस तरीके से सही है या फिर मैं एक दो तीन ऐसे लाइन वाइज लिखूं, मुझे एक बात बता दीजिए। ठीक है ना, चलिए बहुत अच्छे। तो इसके बाद क्या आया था फिर? फिर आया वुड्स डिस्पैच। देखिए वुड्स डिस्पैच का नाम जब भी आप लोगों के सामने आएगा, यह आया था 1854। यह लकड़ी बहुत कीमती थी। अच्छा, इसको एक नाम से जाना जाता था, उस नाम को बताइए। वुड्स डिस्पैच को एक नाम दिया गया था, उस नाम को बताइए। यस, इसको क्या नाम दिया गया था? Magna Carta of English education. इसका रीजन क्या था, इसको मैग्ना कार्टा का नाम क्यों दिया गया था? थोड़ा सा और सिस्टमेटिक कर देता हूं। फर्स्ट पॉलिसी मेजर था, this was the first policy measure, मतलब पहला पॉलिसी मेजर था for education, first policy measure for education. इस वजह से इसको क्या नाम दिया गया? This was the reason it was named as Magna Carta, Magna Carta of Indian education, Magna Carta of Indian education इसको नाम दे दिया गया। अब यहां पे ना कुछ यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया गया, प्लीज ये वाला पॉइंट बहुत है। यहां पे ना तीन यूनिवर्सिटीज बनाई गई थी और उसका निमोनिक क्या था? बीएमसी, बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास। बीएमसी कौन से ईयर में बनाई गई थी? अठारह में। प्लीज इसको याद रखिए, ये बहुत ही जरूरी पॉइंट है। अठारह में कौन सी? बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता।
ये तीन यूनिवर्सिटीज एस्टेब्लिश की गई थी अठारह सौ सत्तावन में, और एक यूनिवर्सिटी अठारह सौ बयासी में हुई थी। कौन सी थी? पंजाब यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी। और अठारह सौ सत्तासी में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी। इस वजह से भी इसको मैग्ना कार्टा बोला जाता है क्योंकि यहां पर बहुत सारी यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया गया था। काफी सारी यूनिवर्सिटीज थी जिनको यहां पे एस्टेब्लिश किया गया था। अब इसने ना कुछ काम किया था, कोई बता सकता है इस बंदे ने कौन सा अच्छा काम किया था? इसने बोला था कि इंडिया को इंग्लिश के साथ साथ उनकी नेटिव लैंग्वेज में भी पढ़ाया जाए। इसने नया कंसेप्ट दिया था, मतलब ये अंग्रेजों के थोड़ा सा खिलाफ गया। वर्निकुलर लैंग्वेज मतलब उनकी जो मदर टंग है, जो उनकी पर्सनल लैंग्वेज है, उसको एस्टेब्लिश किया जाए। हर डिस्ट्रिक्ट में एक एजु एक हर डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट स्कूल होना चाहिए। इसने बोला हर डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट स्कूल को एस्टेब्लिश करो, और साथ ही साथ इसने बोला कि जो वुमेन्स की एजुकेशन है उस पर भी फोकस करो। इसने बोला कि जो वुमेन्स हैं उनकी एजुकेशन पे भी फोकस किया जाए, वुमेन एजुकेशन को भी फोकस किया जाए। और एक और पॉइंट है कि जो एफिलिएटेड प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, एफिलिएटेड इंस्टीट्यूशंस प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस थे, उनको ग्रांट्स भी दी जा सकती है। They can given the grants, उनको ग्रांट्स भी दी जा सकती है। क्लियर है जी? ये बहुत ज्ञानी पुरुष था, बहुत उच्च विचार रखे इसने। एक्चुअली पता नहीं तो इसका महिलाओं पे थोड़ा ज्यादा इंटरेस्ट क्यों आया, अभी तक रिसर्च जारी है, कहीं ना कहीं पे होगा। ये जो चार्ल्स वुड्स था कि इसने महिलाओं की एजुकेशन के बारे में सीरियसली बात की या फिर इसका थोड़ा सा ज्यादा इंटरेस्ट था महिलाओं में, लेट्स फाइंड आउट. अभी रिसर्च चल रही है, जब कुछ पता चल जाएगा तो आप लोगों को इसके बारे में सूचित कर दिया जाएगा। बहुत उच्च विचार रखता था। उसके बाद सिक्स्थ पे आया हंटर कमीशन। हंटर कमीशन कब आया था? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नहीं, अठारह सौ बयासी और तिरासी में, 82 83 में आया। <laughs> शुभी बोल रही है कि सर इसको ना तड़पाया गया होगा, बोला इसकी पत्नी होगी ना वो अनएजुकेटेड होगी और वो ना इसको हर रोज बहुत तड़पाती होगी, तो बेचारे का इतना बुरा हाल हो गया, इतना बुरा हाल हो गया, इसने सोचा नहीं यार जो मेरी हालत है ना वो दूसरों की नहीं होनी चाहिए, है ना, जो हालत हमारी है वो तुम्हारी तो नहीं है, है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस वजह से इसने सोचा कि नहीं नहीं औरतों को भी पढ़ाएंगे तो, तो अच्छा रहेगा। अब ये जो हंटर था इसने हंटर मार के पहले तो क्या किया, हंटर मार के प्राइमरी और Higher Education को सेग्रीगेट किया, प्राइमरी एंड Higher Education को सेग्रीगेट कर दिया, मतलब अलग अलग कर दिया। इसने बोला कि भाई हंटर मारा और तोड़ दिया, क्या कर दिया, तोड़ दिया। और ये जो आया था ना ये इवैल्यूएशन कर रहा था किसका, ऑफ वुड्स डिस्पैच, कि भाई जो वुड्स डिस्पैच है वो कुछ अच्छा कर रहा है या नहीं कर रहा। वुड्स डिस्पैच की जो आ, मतलब जो वुड्स डिस्पैच ने किया अपना 28-30 साल में, ये उसको चेक कर रहा था कि वुड्स डिस्पैच ने कुछ अच्छा किया या नहीं किया। इसने बोला कि स्टेट का रोल, स्टेट रोल को एक्सटेंशन दे दो, किसके लिए, प्रमोशन के लिए, किस एजुकेशन, प्रमोशन ऑफ एजुकेशन, कि एजुकेशन की प्रमोशन के लिए स्टेट को बोलो कि वो अब थोड़ा सा और इसको प्रमोट करें, थोड़ा सा और इसको प्रमोट करें। और इसके साथ साथ इसने क्या बोला कि जो कंट्रोल है वो ट्रांसफर कर दिया जाए, कंट्रोल को ट्रांसफर कर दो कहां पर, डिस्ट्रिक्ट्स और म्यूनिसिपल बोर्ड्स के पास, एंड म्यूनिसिपल बोर्ड्स।
इसने ये बोल दिया, इसने बोल दिया कि भाई ट्रांसफर कर दो डिस्ट्रिक्ट और म्यूनिसिपल बोर्ड के पास पावर को। और इसके साथ साथ जो सेकेंडरी एजुकेशन थी उसके भी इसने दो पार्ट बना दिए। कौन कौन सा? पहला पार्ट था literary up to university, up to university, मतलब इसने बहुत तोड़फोड़ कर दिया आते ही। और दूसरा vocational for career, vocational for career, मतलब इसने खूब हड़दंग मचा दिया आते ही। आते ही इसको पता नहीं क्या सूझा, एकदम से लग गया पागलों की तरह, ये भी तोड़ दो, ये भी तोड़ दो, हाँ ये भी तोड़ दो, ये भी तोड़ दो, पता नहीं इसके दिमाग में क्या आया, सब कुछ तोड़ फोड़ शुरू कर दी इसने। ठीक है जी, यहां तक समझ आ रहा है? अगर समझ आ रहा है तो प्लीज कमेंट करके बताइए, बताइए अगर सब कुछ समझ आ रहा है। उसके बाद एक और चीज यहां पे आप लोगों ने लिखना है, शिमला एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुआ था। शिमला एजुकेशन कॉन्फ्रेंस, अच्छा ये कहां हुई थी सर? ये मनाली में हुई थी, है ना। अच्छा, यहां पे नाम शिमला है और मनाली में हुई होगी, ये बड़ा अजीब सीन है। अरे भाई उसका नाम ही अगर शिमला कॉन्फ्रेंस है तो इसका मतलब वो शिमला में हुई होगी। पहली बात तो इसको कन्वीन्ड कौन कर रहा था, इसको लीड कौन कर रहा था? Lord Curzon.
पहली बात तो इसको लीड कौन कर रहा था? लॉर्ड कर्जन। और यहां पे जो फोकस था वो क्या था? पूरे एजुकेशन सिस्टम को देखना, कहां से? प्राइमरी से लेके टू Higher Education तक, every aspect, primary to university level, primary to university, her aspect के बारे में डिस्कशन करने की बात की। इसने बोला कि हर, हर मैटर पे क्या किया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा। और इसने क्या बोला था कि कंप्लीट पावर किसके हाथ में होनी चाहिए? कंप्लीट पावर ऑफ एजुकेशन किसके हाथ में? Central government. इसने बोला कि complete control country, complete power किसको दे दो? सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दो, सारी की सारी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दो, जो भी करेगी वो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। और यहां पर एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात थी, वो पता क्या थी कि इसमें ना क्रिश्चियन मिशनरीज को बुलाया गया था, प्रेजेंट सर, और इंडिया वाले नो, किसी इंडिया के बंदे को यहां पे नहीं बुलाया गया था। No one from the Indian, India के एक भी मेंबर नहीं था, इग्नोर कर दिया था ना, बिल्कुल एब्सेंट सर, है ना। हमारे एक टीचर होते थे, वो आके क्लास में बोलते थे कि जो जो एब्सेंट है वो अपनी सीट पे खड़ा हो जाए, आधे तो उसमें भी खड़े हो जाते थे। मैंने कहा भाई कौन सी दुनिया में रहते हो तुम, वही है ना, दिमाग नहीं चलता, हिंट समझ नहीं आते। तो ये शिमला एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उसमें ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप लोगों ने याद रखने हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट आठवें नंबर पे क्या आया था? यूनिवर्सिटी कमीशन। फिर आया आपका यूनिवर्सिटी कमीशन, जिसको आप 1902 का कमीशन भी बोलते हो। इसको भी आप लोगों ने क्या याद रखना है कि लॉर्ड कर्जन ही पहला बंदा था जिसने पहला यूनिवर्सिटी कमीशन की सेटअप की बात की। ठीक है जी।
ये अपॉइंट कब किया गया था? 27 जनवरी, 27 जनवरी 1902 में इसको अपॉइंट किया गया था, याद रखिए, ठीक है। डेट्स यहां पर जरूरी है। 27 जनवरी 1902 को इसको अपॉइंट किया गया था और 21 मार्च 1904 में यह एक्ट बन गया था on the recommendation of this. बस इसमें यही तीन चीजें याद रखनी है आपने, डेट्स याद रखनी है इसमें, डेट्स बहुत जरूरी है, डेट्स बहुत जरूरी है। हाँ, चेयरमैनशिप है थॉमस, किसकी चेयरमैनशिप में? Thomas Ray, R A L E I G H, ठीक है। इस बंदे का नाम भी आप लोगों ने याद रखना। यस, डेट्स काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थॉमस रे हो गया जी। यहां तक बताइए किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है तो। अब ये जो यूनिवर्सिटी कमीशन बनाया गया था ना, इसने पूरा स्टडी किया यूनिवर्सिटी एजुकेशन सिस्टम को। इसने पूरा स्टडी किया यह देखने के लिए कि कौन सी अच्छी चीजें हो रही हैं और कौन सी चीजें हैं वो बुरी हो रही हैं। इसने बोला कि कुछ न्यू फंक्शंस ऐड करने की जरूरत है यूनिवर्सिटीज की फंक्शनिंग में, न्यू फंक्शंस को ऐड करने की जरूरत है यूनिवर्सिटीज की फंक्शनिंग में। अब इसमें बोला गया था अलीगढ़, इसने बोला, इसको बोला गया था कि अलीगढ़, बनारस, कि अलीगढ़, बनारस, डेक्का, पटना, रंगून, डेक्का, पटना, रंगून और एक और थी कौन सी? नागपुर, नागपुर। यहां पर ना इतनी यूनिवर्सिटी से एस्टेब्लिश करने की बात बोली गई थी, इतनी सारी ना यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करने की बात बोली गई थी, बट ये ऐसा बेवकूफ बंदा, इसने इसको रिजेक्ट कर दिया, बोला ना हम ना एस्टेब्लिश करेंगे। तो इसने क्या कर दिया, इस पे कांटा मार दिया, इसको ऐसे कैंसिल कर दिया कि ना हम तो ना कर रहे, तुमसे होता है तो कर लो।
क्लियर है जी? बोला हमसे तो ना हो पाएगा। मैंने कहा चल ठीक है, कोई नहीं। अब इसने ना कुछ रिकमेंडेशन दी थी, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसने ना कुछ रिकमेंडेशन दी थी, इस कमेटी के द्वारा कुछ रिकमेंडेशन दी थी। पहला तो बोला कि रीऑर्गेनाइज करो एडमिनिस्ट्रेशन, रीऑर्गेनाइज करो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनिवर्सिटीज। मतलब ये पूरा चेंज करने के मूड में था कि जो यूनिवर्सिटीज है ना उसकी एडमिनिस्ट्रेशन है उसको क्या करो, रीऑर्गेनाइज करो। इसने बोला कि universities can appoint their own professor. पहले क्या होता था कि आपको परमिशन लेनी पड़ती थी, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट से, अपॉइंट ओन प्रोफेसर्स, खुद के टीचर्स को अपॉइंट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? खुद के टीचर्स को अपॉइंट कर सकते हैं। स्टक हो गया क्या? चल गया, चल गया, सॉरी बीच में स्टक हो गया था, अब चल गया। ओके, सो मैं यहां पर बात कर रहा था अपॉइंटमेंट ऑफ ओन डायरेक्टर्स की, ठीक है, कि इसने बोला कि हमें ना अब यूनिवर्सिटीज को कि आप अपने खुद के डायरेक्टर्स को क्या कर सकते हो, अपॉइंट कर सकते हो। You can appoint your own directors, अपने खुद के प्रोफेसर्स को क्या कर सकते हो आप, अपॉइंट कर सकते हो। क्लियर है जी? और इसने बोला था कि जो एफिलिएटेड कॉलेजेस है ना, एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं उसके लिए रूल्स को स्ट्रिक्ट किया जाए। देखिए अगर ब्लर है तो प्लीज रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए। अब सही चल गया है भाई मेरे एंड से। उसके जो रूल्स हैं उनको स्ट्रिक्ट कर दिया जाए, उनको रूल्स को क्या कर दिया जाए, और भी स्ट्रिक्ट कर दिया जाए। और चौथा, सिंडिकेट एंड सेनेट के नंबर्स इसने डिसाइड कर दिए कि मिनिमम कितने होने चाहिए, 50 और 100 के बीच में, 50 से कम नहीं होने चाहिए और 100 से ज्यादा नहीं होने चाहिए। क्या बोल दिया इसने कि 50 से कम नहीं होने चाहिए और 100 से ज्यादा नहीं होने चाहिए, 50 से कम नहीं होने चाहिए और 100 से ज्यादा नहीं होने चाहिए। क्लियर है? और इसने बोला पांचवा कि जो सिंडिकेट है उसको स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दो ताकि वो टीचर्स को रिप्रेजेंट करे, ताकि वो टीचर्स को रिप्रेजेंट कर पाए। क्लियर है जी? तो ये सारी चीजें किसने की? These all things were done by University Commission 1902, 1902 का जो यूनिवर्सिटी कमीशन था ये उसके द्वारा की गई। क्लियर है जी? अब इसके बाद क्या आया था बताइए जरा। इसके बाद आया था नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन। अब इंडिया के लोगों की एंट्री आ गई, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन। अब इंडिया के लोग आएंगे, ठीक है, अब तुम्हें ज्यादा मजा आएगा, अंग्रेजों से पक चुके हो तो अब थोड़ा सा हम भारत देश के नागरिकों की बात करेंगे। हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है, है ना। नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की बात की गई। अब इसमें क्या किया गया, <clears throat> 1905 में, 1905 में एक कॉलेज सेटअप किया गया था। मतलब ये 1905 में किन, किनके द्वारा की गई थी? स्वदेशी, जो स्वदेशी मूवमेंट्स को क्या कर रहे थे, लीड कर रहे थे, उनके द्वारा यह काउंसिल सेटअप किया गया था। और इसके अंदर जादवपुर यूनिवर्सिटी आई थी।
जादवपुर यूनिवर्सिटी। मतलब अब इंडिया वाले आ गए, हम हैं इंडिया वाले, बोला हम भी आएंगे। जादवपुर यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश किया गया। उसके साथ शांति निकेतन किसके द्वारा? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। रविंद्रनाथ ठाकुर आप कुछ भी बोल सकते हो, ठाकुर जी के द्वारा, ठीक है। रविंद्रनाथ ठाकुर, रविंद्रनाथ टैगोर, उनके द्वारा शांति निकेतन को एस्टेब्लिश किया गया था। और सतीश मुखर्जी ने डॉन सोसाइटी को एस्टेब्लिश किया। डॉन सोसाइटी किसके द्वारा? सतीश मुखर्जी। बंगाली लोगों की एंट्री हो गई, बंगाली लोगों की एंट्री हो गई। क्यों? क्योंकि वहां पर बंगाल की जो था क्या हो गया था, डिस्ट्रीब्यूशन हो गया था। क्लियर है जी? यहां पे यह चीज देखेगी कि जैसे जैसे नंबर ऑफ जैसे जैसे नंबर ऑफ कॉलेजेस इंक्रीज हो रहे थे, इंक्रीज हो रहे थे, वैसे वैसे बर्डन ऑफ यूनिवर्सिटीज भी बढ़ रहा था, आल्सो इंक्रीज्ड। तो इन चीजों को स्टडी करने के लिए, इन दो चीजों को बच्चे स्टडी करने के लिए 1913 में 1913 में एक और रिपोर्ट आई, आप ये बोल दीजिए एक और एक्शन लिया गया, किसके द्वारा? लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। इस सिचुएशन को सर्वेड किया गया, इस सिचुएशन का सर्वे किया गया, देखा गया कि भाई अब कॉलेजेस का नंबर बढ़ रहा है तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं अब जो <clears throat> यूनिवर्सिटीज हैं उसका लोड है वो भी कहीं ना कहीं इंक्रीज हो रहा है, तो उसको थोड़ा सही करने की कोशिश की जाए। उसको क्या करने की कोशिश की जाए? उसको सही करने की कोशिश की जाए। बात समझ आई? क्यों? क्योंकि वर्कलोड है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया था, तो इस वजह से थोड़ा अब यूनिवर्सिटीज को दिक्कत आ रही थी। उसके बाद क्या हुआ, फिर रेजोल्यूशन आया ऑन, इसके बाद आया resolution on education policy, education policy.
जो 1913 में आया, ठीक है, 1913 में, 1913। अच्छा, 1913 में इंडिया के लिए एक बहुत प्राउड वाली बात हुई थी, कोई बता सकता है? वैसे तो आप लोगों को पता होगा, कोई बता सकता है 1913 में इंडिया के लिए एक बहुत प्राउड मोमेंट हुआ था, कौन सा हुआ था बताइए? यस, रविंद्रनाथ ठाकुर को या रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज मिला था। नोबेल प्राइज मिला था किसके लिए? उनकी बुक, दैट इज गीतांजलि। उनकी बुक है कौन सी? गीतांजलि, उसके लिए मिला था। ठीक है जी। अब इसके अंदर सिर्फ एक ही बात याद रखनी है कि एस्टेब्लिश मोर यूनिवर्सिटीज। इसने क्या बोला कि भाई और यूनिवर्सिटीज से एस्टेब्लिश करें और नई यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाए। अब हमें और यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ कॉलेजेस क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, और उसके साथ साथ बर्डन है वो यूनिवर्सिटीज का भी इंक्रीज हो रहा है। सो इट्स बेटर कि अब हम अब हम जो यूनिवर्सिटीज है वो नई एस्टेब्लिश करें और उसके बाद फिर आगे देखें कि आगे क्या करना है। क्लियर है जी? चलिए एक मिनट का ब्रेक लीजिए, इसके बाद हम शुरू करेंगे। That was Sadler commission, ठीक है, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसने कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश भी किया था। देखिए, पहली यूनिवर्सिटी थी S N D T. S N D T university कहां पे? मुंबई में 1916 में। पहले लिखो फिर आपको याद करवाता हूं। और 1916 में ही बनारस और मैसूर, 1916 में। उसके बाद पटना 1917, और एक और थी, कौन सी थी? हैदराबाद।
1918। तो ये चार पांच यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया गया था। कैसे याद रखेंगे? देखिए ये वुमेन यूनिवर्सिटी थी मुंबई की, एसएनडीटी, एसएनडीटी दो उन्नीस सौ सोलह, बनारस और मैसूर। पटना कब था? पटना सत्रह की उम्र में। पटना कब हुआ? सत्रह की उम्र में, और अठारह की उम्र में बंदा पटा के हैदराबाद निकल गया। एसएनडीटी यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी छोरी, फिर घर वालों ने देखा कि नहीं बात नहीं बन रही, तो फिर उसको बनारस भेज दिया। बनारस में भी बात नहीं बनी, बनारस के बाद फिर उसको मैसूर भेज दिया, वहां पे भी बात नहीं बनी, और फिर पटना में तो आपको पता चली गया, और फिर हैदराबाद में निकल ली। तो ये पांच यूनिवर्सिटीज हैं, वो आप लोग याद रखिएगा। यस, पटना में घटी घटना, नहीं नहीं घटना थोड़ी होता है, दुर्घटना होता है ना। जैसे टीचर बच्चे से पूछ रहा था ना, छोटे बच्चे ना बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, तो उसने बोला कि अच्छा बच्चे ऐसे बताओ कि घटना और दुर्घटना में क्या फर्क होता है। बोला सर अगर जिस रूम में आप खड़े हो, जिसमें आप पढ़ा रहे हो, इसकी छत गिर जाए तो हम उसे घटना बोलेंगे। बोला अच्छा, और बोला फिर दुर्घटना किसको बोलेंगे? बोला अगर खुदा ना खास्ता आप बच जाओ तो वो दुर्घटना हो जाएगी, है ना। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, जो कि इससे भी कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आएंगे, that is Sadler commission. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सैडलर कमीशन, सड़ा हुआ कमीशन कब आया था? 1917 में। सैडलर कमीशन कब आया था? 1917 में। यह <laughs> कौन महापुरुष है जो लिख रहा है सैडलर कमीशन आया था 1971 में? अरे भाई लड़ाई हुई थी तब 1971 में, कहां पे पहुंच गए हो? माइकल सैडलर किसके अंडर आया था? माइकल सैडलर किसकी चेयरमैनशिप के अंडर? माइकल सैडलर, 14 सितंबर 1917।
और it was known as Calcutta commission, इसको कलकत्ता कमीशन भी बोलते हैं। और पहली बार प्रिकर्सर था ये किसका, 10 प्लस 2 प्लस 3, मतलब पहली बार 10 प्लस 2 प्लस 3 की बात यहां पे की गई। It was the precursor of 10 plus 2 plus 3, जो बाद में, ठीक है, अपने दौलत सिंह कोठारी ने जिसको इंप्लीमेंट किया था, तो वो दौलत सिंह कोठारी के द्वारा जो इंप्लीमेंट किया गया था। अब इसने क्या क्या बोला, पहला बोला कि establishment of teaching and residential university. पहला तो रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश करो, अच्छा ठीक है, रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करो, ओके जी कर दिया। और क्या करना है बोल भाई, अबे मेटलर सेटलर बोल ना, अबे बोल, तेरे से पूछ रहा हूं, अब बोल ही नहीं रहा, चलो कोई नहीं। पहले ये बोला कि भाई ऑनर्स कोर्स प्रोवाइड करें, ऑनर्स कोर्स आए, जो मेरिट में आते हैं स्टूडेंट्स उनको खास ट्रीटमेंट मिले, जो स्टूडेंट्स मेरिट्स में आ रहे हैं उनके लिए खास ट्रीटमेंट का होना भी जरूरी था। डिफरेंट फैसिलिटीज की बात की गई, अलग अलग फैसिलिटीज को स्टैब्लिश किया जाए, फैसिलिटीज, ठीक है। तो इस तरीके से इसने कुछ रिकमेंडेशंस दी थी। डायरेक्टर ऑफ फिजिकल ट्रेनिंग को अपॉइंट करो, डायरेक्टर ऑफ फिजिकल ट्रेनिंग को अपॉइंट करो, यह भी इसने बोला था कि फिजिकल ट्रेनिंग के जो डायरेक्टर हैं उनको अपॉइंट किया जाए, और सिलेक्शन कमेटी को भी अपॉइंट किया जाए। किसको? सिलेक्शन कमेटी जो सिलेक्ट करेगी। पहले कमेटी को सिलेक्ट करो, फिर कमेटी आगे का काम करेगी। पहले कमेटी को एस्टेब्लिश करो और फिर उसके बाद का वो काम करेगी। मरा हुआ बंदा कैसे बोलेगा? अरे सही है, मर गए टाइम के साथ, नहीं तो पता नहीं और क्या क्या पढ़ना पड़ता। अब इसके दौरान ना CAB, Central Advisory Board of Education, Central Advisory बोर्ड ऑफ एजुकेशन को एस्टेब्लिश किया गया था। कौन से साल में? 1920 में एस्टेब्लिश किया, मगर तीन साल में ही पैसे खत्म हो गए और 1923 में क्या कर दिया? खत्म कर दिया। 1920 में एस्टेब्लिश किया और फिर तीन साल के बाद ही पैसे खत्म हो गए और इसको भी खत्म कर दिया। क्यों? क्योंकि फाइनेंशियल क्राइसिस थे, फाइनेंशियल क्राइसिस थे, फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से। अब यहां पे आप लोगों ने एक और चीज याद रखनी है कि ये जो सैडलर कमीशन था ना, इसकी ऑल रिकमेंडेशन किसके लिए थी? सिर्फ और सिर्फ कलकत्ता यूनिवर्सिटी के लिए। खूब भालो, ये बंगालियों के लिए था। तो इसकी जितनी भी रिकमेंडेशन थी उसका पर्पस क्या था कि बस पूरी की पूरी कलकत्ता यूनिवर्सिटी पे होनी चाहिए, आगे पता नहीं क्या होगा नहीं होगा वो देखेंगे। एक और inter university board IUB, inter university board, उस टाइम पे इसको आईयूबी बोला जाता था। ये कब आया था? 1925 में। बट आजकल इसको क्या नाम दिया जाता है? Association, AIU, association of Indian university. आजकल इसको क्या नाम दे दिया गया है? एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज। ये भी इसी कमीशन के अंडर आया या ये भी इसी टाइम फ्रेम के अंदर आया? क्लियर है जी? अब जब सैडलर कमीशन आया तो मैं पता चला आप में से कितने सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको यह पता है कि हमें पढ़ते हुए कितनी देर हो गई है। जल्दी से बताओ, मुझे खुद नहीं पता चला, मैंने खुद टाइम देखा तो जाके मुझे पता चला।
चलिए <clears throat> थोड़ा सा रह गया, इसको भी खत्म करते हैं। अब <clears throat> जब सैडलर कमीशन था ना, सड़ा हुआ कमीशन था ना, तो सड़ा, जब कोई चीज सड़ जाती है ना, जब कोई चीज सड़ जाती है ना, तो उसमें स्मेल आनी शुरू हो जाती है ना, स्मेल आनी शुरू हो जाती है। जैसे दो दो दोस्त थे ना, वो एक पेड़ पे ना उल्टे लटक रहे थे और एक दोस्त दूसरों को ना बहुत सारी बातें सुना रहा था, तो दूसरा ना अचानक से नीचे गिर गया। उसने पूछा क्या हुआ, तू क्यों नीचे गिर गया? बोला हम आम पे पेड़ पे लगे हुए, हम पक गए, इस वजह से हम नीचे गिर गए, है ना। कुछ लोग पका देते हैं आप लोगों को, कुछ लोगों की तो हैंडराइटिंग ही समझ नहीं आती, समझ रहे हो ना, ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है, अच्छा ये ऐसा होता है, मतलब पूरी स्लाइड पे जगह ही नहीं होती लिखने की। अरे भाई एक्सप्लेन कहां पे करेंगे? मतलब अगर यहां से लेके क्या हुआ, अच्छा यहां से लेके यहां तक सारी स्लाइड पे लिखा हुआ है, मतलब इतने बड़े बड़े पैराग्राफ लिखे हुए हैं, तो मैं कहां पे एक्सप्लेन करूंगा? आप खुद लॉजिकली समझने की कोशिश कीजिए, है ना। यहां से लेके ऐसे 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 लिखा हुआ है, तो अगर कुछ एक्सप्लेन करना रहेगा तो कैसे करेंगे, है ना। चलिए अब इसके बाद हरतोग कमेटी आ गई। हरतोग, ये वो वाला रोग नहीं है, क्या बोलो ना, छोटी सी उम्र में ही लग गया रोग, कहते हैं लोग, सो जा। अब इस इस हरतोग कमेटी ने ना हर तरह से क्वालिटी को इंप्रूव करने की बात की। किसकी बात की? हर तरीके से क्वालिटी को एनहांस करने की बात की, मतलब improvement and quality enhancement of education, इसकी बात की गई। स्टैंडर्ड्स पे ध्यान दिया, स्टैंडर्ड्स पे ध्यान दिया। उसके बाद अब एक मरा हुआ प्राणी फिर से जिंदा होगा। कौन सा मरा हुआ प्राणी जिंदा हुआ था बताइए? अब यहां पे एक मरा हुआ प्राणी और जिंदा हो गया। कौन सा मरा हुआ प्राणी जिंदा हुआ था?
यस, अब यहां पे एक नया प्राणी जिंदा हुआ, कौन सा? ये वाला। कब? 1935 में। उसके बाद ये अभी तक चल रहा है, उसके बाद ये अभी तक चल रहा है, मतलब तब से ये अभी तक चल रहा है, ठीक है, अब भी है मतलब ये, बट ये मरा हुआ प्राणी है, इसमें सांस किसने डाली? हरतोग कमेटी ने इसमें सांस डाली, ठीक है जी। तो ये हरतोग कमेटी का काम था। हरतोग कमेटी के बाद क्या आया था? फिर आई आपकी फेवरेट सप्रू कमेटी। कौन सी? सप्रू कमेटी। सप्रू कमेटी आई 1934 में। देखिए यहां पे एक बात याद रखिए, ये जो सप्रू है ना, ये जो वर्ड है ना, इसको मैंने आपको याद करने का तरीका क्या बताया था कि पंजाब की ना एक एक्ट्रेस है, उसका नाम प्रीति सप्रू है। मे बी शायद हिंदी फिल्मों में भी आई होगी, देखी तो नहीं है मैंने, एकदम बिल्ली जैसी आंखें हैं उसकी। सप्रू कमेटी, तो इसको कैसे याद रखना था कि जो सप्रू थी ना, प्रीति सप्रू, वो कहां पे चली गई थी? वो यूपी में चली गई, यूपी में चली गई। और प्रीति सप्रू को देख के सब लोग अपने काम धंधे छोड़ के इसी को देखने लग गए। इसका मतलब सब लोगों का रोजगार चला गया, सब लोग क्या हो गए? अनएम्प्लॉयड हो गए। तो इसका मतलब क्या हुआ, याद करने का तरीका क्या हुआ कि प्रीति सप्रू को भेजा गया था कहां पे? यूपी में, to find cause of unemployment. और इस कॉज में इसको क्या पता चला? इस कॉज में इसको यह पता चला कि जो लोगों को पढ़ाई करवाई जा रही है, जो लोगों को पढ़ाई करवा करवाई जा रही है, वो लाइफ से रिलेटेड तो है ही नहीं, वो लाइफ से रिलेटेड नहीं है, सिर्फ उनको किताबी ज्ञान दिया जा रहा है। उनको क्या किया जा रहा है? किताबी ज्ञान दिया जा रहा है, सिर्फ डिग्री दी जा रही है, बट एक्चुअली में वो अपनी लाइफ में कुछ कर नहीं रहे।
है ना। अब किसी ने पूछा कि प्रीति सप्रू के आने से तो सब अनएम्प्लॉयड हो गए, और <clears throat> और फिर इसी को पूछ रहे हैं कि कॉज क्या होगा। ये बिल्कुल उसी तरीके से है ना जैसे आप किसी मच्छर के पास जाओ और उसे बोलो कि मलेरिया की दवाई होगी तेरे पास, है ना। मच्छर को जाके पूछोगे कि तेरे पास मलेरिया की दवाई है, वो दवाई थोड़ी बनाता है, वो तो मलेरिया फैलाता है। या कल को पूछ लोगे मच्छर के पास कि कितने सारे मच्छर इकट्ठे हुए होंगे और वो पूछोगे भाई एक साथ मिलकर डेंगू की दवाई बना दो, बोले हम दवाई नहीं बनाते, हम डेंगू फैलाते हैं। तो सप्रू कमेटी में इतना ही है, इससे ज्यादा कुछ लेना देना है नहीं। सप्रू कमेटी में इससे ज्यादा कुछ है नहीं, तो इसको यहां पे छोड़ सकते हो। स्टक हो गया क्या? चल गया, चल गया, चल गया, चल गया। <clears throat> उसके बाद नेक्स्ट आई थी आपके पास Abbott report. Abbott Wood report. Abbott Wood report कब आई थी? 1937 में। कब आया था? 1937 में। चल गया यार अब तो यार, इसको क्या हो जाता है इस टाइम पे आके। चलिए एबोट वुड रिपोर्ट, चलिए चल गया, चल गया। 1937 और 36 में A Wood Abbott, A Abbott and S H Wood को बुलाया, एस एच वुड को बुलाया, क्योंकि जो वोकेशनल एजुकेशन थी ना वो कहीं पीछे रह गई थी। जो वोकेशनल एजुकेशन थी वो कहीं पीछे रह गई थी, जो वोकेशनल एजुकेशन थी वो कहीं पीछे रह गई थी।
जो वोकेशनल एजुकेशन थी वो पीछे रह गई थी। और इनको टूर करवाया कहां कहां का, पहले लेके गए इनको पंजाब में, पंजाब से दिल्ली, और दिल्ली के बाद फिर एक खतरनाक स्टेट में लेके गए, है ना। फिर इसको ले गए अपना वही कालीन भैया वाले स्टेट में, that is UP, Uttar Pradesh में। इनको ना तीन स्टेट्स का दौरा करवाया गया, इनको तीन स्टेट्स का दौरा करवाया गया और इसके बेसिस पे इन्होंने 1944 में अपनी रिपोर्ट पब्लिश की, जो कि बिल्कुल भी सक्सेसफुल ना हुई। बहुत खराब रिपोर्ट बनाई, मतलब बहुत ही कतई बेकार रिपोर्ट बना दी भाई ने, कुछ नहीं किया भाई। पंजाब गए, लस्सी पी रहे हैं, साग खा रहे हैं, दिल्ली चले गए, पब में जा रहे हैं, रात को घूम रहे हैं। यूपी में तो बेचारों ने डर के मारे वैसे ही कोई सर्वे नहीं किया। तो इनका आना ना आना, सात साल मेहनत करना एकदम से बेकार हो गया। तो इनका कुछ रहा नहीं, मतलब तीन सात साल आए ना आए बराबर हो गए, ठीक है। ये पैसा बर्बाद किया और कुछ नहीं किया। इन्होंने सात साल पैसा बर्बाद किया। जब इन्होंने पैसा बर्बाद कर दिया तो इसको फिर आगे करने के लिए एक और रिपोर्ट आई थी, सार्जेंट रिपोर्ट। बट उससे पहले इंडिया में एक इंडिया की एक एजुकेशन है, Wardha scheme of education. India की एक स्कीम आई, वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन। अब ये किसकी फिलॉसफी थी? हमारे बापूजी की, महात्मा गांधी जी की। महात्मा गांधी जी की फिलॉसफी को इंट्रोड्यूस किया गया। अब इसके अलग अलग नाम थे, बेसिक शिक्षा, बेसिक शिक्षा, बुनियादी तालीम, या फिर बेसिक एजु, नई तालीम और बेसिक एजुकेशन भी बोल सकते हो। You can call it basic education, basic education भी बोल सकते हो आप, इसको बेसिक एजुकेशन का नाम भी दे सकते हो, ठीक है। इसके अलग अलग नाम आ गए, ये बेसिक एजुकेशन, नई तालीम, ये वो फलाना निमकाना।
अब इसको एक डेफिनेट शेप दी गई एक कमेटी के द्वारा। कमेटी किसके अंडर सेटअप की गई थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन, जो बाद में इंडिया के प्रेसिडेंट भी बने थे, जो बाद में इंडिया के प्रेसिडेंट भी बने थे। अब इसके अंदर बोला गया था कि जो एजुकेशन है ना वो एक डायनामिक कंसेप्ट है। डायनामिक का मतलब क्या हुआ कि हमें होलिस्टिक डेवलपमेंट की जरूरत है। हमें किसकी जरूरत है? हमें होलिस्टिक डेवलपमेंट की जरूरत है। हमें ना होलिस्टिक डेवलपमेंट की जरूरत है। बच्चों को सिर्फ किताबी ज्ञान नहीं दे सकते, होलिस्टिक डेवलपमेंट की जरूरत है। मतलब उनकी बायोलॉजिकल, सोशल और मतलब उनकी बायोलॉजिकल, सोशल, साइकोलॉजिकल नीड्स हैं वो फुलफिल, फुलफिल होनी जरूरी है। उनकी ये वाली नीड्स फुलफिल होनी जरूरी है। और एक इसमें और बात की गई थी कि <clears throat> 7 से 14 साल के बच्चों को फ्री एजुकेशन देनी है और क्या प्रमोट करना है? अपनी मदर टंग। मदर टंग को प्रमोट करने की बात की गई। किसको? मदर टंग को प्रमोट करने की बात की गई। फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन की बात की गई और साथ में मदर टंग को प्रमोट करने की बात की गई। क्लियर है जी? तो ये सब कुछ किसमें बोला गया? वर्धा कमीशन में बोला गया। उसके बाद लास्ट में हमारे पास आई एक सार्जेंट रिपोर्ट। सार्जेंट रिपोर्ट कब आई? 1944 में, 1944 में। कब आई थी? 1944 में, 1944 में। ये किसके अंडर काम कर रही थी? सेब के अंडर। सेब के अंडर ये काम कर रही थी। और इसमें ना एक और बहुत ही ना एक इंपॉर्टेंट सा पॉइंट था, याद रखिए, ठीक है, अंग्रेजों की पूरी बेइज्जती करने वाले हैं। ये क्या बोले थे कि आने वाले 40 साल में इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम होगा वो अंग्रेजों वाले एजुकेशन सिस्टम के बराबर चला जाएगा। और 3 साल के बाद खुद ही निकल लिए।
चालीस साल की बातें सोचे बैठे थे कि चालीस साल अभी और राज करेंगे, तीन साल के बाद इंडिया वाले बोले चलो बाय बाय टाटा, निकल लो निकल लो, ऐसा है ना, डर गए, बोले टाटा बाय बाय निकल लो, तो ये निकल। अब यहां पर टेक्निकल एजुकेशन की बात की गई, क्योंकि इसी दौरान 1945 में आईसीटी को एस्टेब्लिश किया गया था। टेक्निकल एजुकेशन की बात की गई, यहां पर टेक्निकल एजुकेशन की बात की गई थी, और वही टीचर ट्रेनिंग पे फोकस, टीचर्स ट्रेनिंग पे फोकस करने की बात की गई थी। मतलब ज्यादा कुछ है नहीं था इसमें, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं था, बस इतना ही याद रखना आपने, इससे ज्यादा इसमें कुछ भी नहीं है जो मैं आप लोगों को बताऊं। That's it. <clears throat> चलिए अब एक मिनट का ब्रेक ले लीजिए, उसके बाद फटाफट से पांच मिनट में ये पूरे का पूरा टॉपिक आपको नॉन स्टॉप रिवाइज करवाना है, जल्दी से। <clears throat> हाँ, तब तक आप अपना कपाल भाती सांस ऊपर नीचे कर लो, और अगर कमेंट नहीं करके गए ना तो देख लेना। देखो एक हजार तिरसठ बच्चे हो, वीडियो की रिकॉर्डिंग पे कमेंट होते हैं सौ, डेढ़ सौ, कभी दो सौ, एक वीडियो पे तीन सौ कमेंट है। क्या मतलब इतना इत, क्लास में इतने कमेंट करते हो, अगर वीडियो के बाद भी एक कमेंट कर दोगे तो क्या दिक्कत होगी, भला ही होगा, दुआ मिलेगी, समझ रहे हो ना, गरीब की दुआ लगेगी तुम्हें। कुछ नहीं, जब वीडियो खत्म हो जाएगी ना तो दोबारा चैनल पे जाना, इसी वीडियो को ओपन करना, जैसे वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं ना, ऑफलाइन हो जाती है, उसकी बात कर रहा हूं, ऑफलाइन वीडियो की बात कर रहे हैं।
चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले चार्टर एक्ट आया 1813 में, उसके बाद एल्फिस्टोन रिपोर्ट आई 1823 के बाद जनरल कमेटी बनाई गई 1823 में, मैकॉलेस मिनट आया 1835 में, वुड्स डिस्पैच 1854, उसके बाद हंटर कमीशन 1882-83 में आया, उसके बाद यूनिवर्सिटी कमीशन को सेटअप किया गया 1902 में, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन को एस्टेब्लिश किया गया 1905 में, उसके बाद रेवोल्यूशन आया एजुकेशन पॉलिसी पे 1913 में, उसके बाद सेल्डर कमीशन आया 1917 में, उसके बाद हरतोग कमेटी आई 1929 में, उसके बाद सप्रू कमेटी आई 1934 में, उसके बाद एबोट वुड रिपोर्ट आई 1937 में, उसके बाद वर्धा कमेटी आई भी 1937 में, उसके बाद सार्जेंट रिपोर्ट आई 1944 में। सबसे पहले चार्टर एक्ट आया था 1813 में। इसका मेन पर्पस था साइंटिफिक नॉलेज को इंडिया में एनहांस करना, और इसका जो क्लॉज ऐड किया गया था चार्टर में 1813 में, और यहां पे पैसा दिया गया था कितना, 1 लाख से कम होगा, कौन से, क्रिश्चियन मिशनरीज को। 1817 में हिंदू कॉलेज को एस्टेब्लिश किया गया, 1855 में वही जाके प्रेसिडेंसी कॉलेज बना और 2010 में उसी को प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी बना दिया गया। उसके बाद एल्फिस्टोन रिपोर्ट आई थी उसके 10 साल के बाद 1823 में, जिसके बाद बोला गया था कि अपॉइंटमेंट होनी चाहिए डिस्ट्रिक्ट एग्जामिनर ऑफिसर की, स्कूल सुपरवाइजर्स को और टीचर्स को ट्रेनिंग देनी चाहिए। 1834 में एल्फिस्टोन इंस्टीट्यूशन सेटअप किया गया, कहां पे, बॉम्बे में, और यहां पे एक न्यू एजुकेशन की बिगिनिंग हुई। और ये 1835 में एक एल्फिस्टोन कॉलेज है वो एस्टेब्लिश किया गया था बॉम्बे में, और कलकत्ता मेडिकल कॉलेज भी एस्टेब्लिश किया गया था। और ये जो एल्फिस्टोन कॉलेज था बॉम्बे का, ये ओल्डेस्ट कॉलेज है बॉम्बे यूनिवर्सिटी का। उसके बाद general committee on public instruction बनाई गई 1823 में, जिसके बाद ये था एक लड़ाई हो गई थी ओरिएंटल और एंजलिस्ट के बीच में कि एजुकेशन है वो किसकी होनी चाहिए, वेस्टर्न एजुकेशन की होनी चाहिए या फिर ओरिएंटल होनी चाहिए। और इस लड़ाई को खत्म करने के लिए श्री मैकॉले को लेके आए थे 1835 में। उसने डिफ्यूजन कर दिया एजुकेशन का, उसने बोला कि जो इंग्लिश है उसको कोड लैंग्वेज बना दो, पर्शियन लैंग्वेज को खत्म कर दो, और उसने एक इन्फिल्ट्रेशन थ्योरी को दिया। इन्फिल्ट्रेशन थ्योरी का मतलब क्या होता है कि अपर क्लास को पढ़ा दो, वो धीरे धीरे नीचे वाले लोगों को पढ़ा देंगे। इसी दौरान एक जेडी बैथम था जिन्होंने 1849 में बैथम स्कूल को एस्टेब्लिश किया गया, क्योंकि इसे लगता था कि जो इंडिया की एजुकेशन है वो बहुत अनहोली अनसाइंटिफिक है, तो इसने सोचा कि एक ऐसी ब्रीड को बनाया जाए जो कलर में तो इंडियन होगी बट उनका जो ब्लड होगा वो अंग्रेज होगा, मतलब वो क्लरिकल काम करेंगे। और यहां पर जो इंग्लिश है उसको बहुत प्रमोट कर दिया गया, इंग्लिश किताबों के लिए ज्यादा पैसा दिया जाता था, इंग्लिश किताबें फ्री में पब्लिश होती थी, और जो जो ट्रेडिशनल एजुकेशन थी उसको साइड पे कर दिया गया। और इसने क्या बोला गया, वुड्स डिस्पैच है वो 1854 आया, इसके नाम से याद रखना है, इसको मैग्ना कार्टा बोला जाता है इंग्लिश एजुकेशन का, क्योंकि ये फर्स्ट पॉलिसी मेजर था एजुकेशन का। इसने बोला था कि जो एफिलिएटेड प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनको ग्रांट्स दे देनी चाहिए, और इसमें यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया गया जो कि बीएमसी था। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता अठारह में यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया गया था। अठारह में पंजाब यूनिवर्सिटी आई थी, अठारह में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश किया गया था। यह बेचारा अपनी अनपढ़ बीवी से बहुत तंग था, इस वजह से इसने बोला कि पढ़ा दो इनको नहीं तो घर पे तंग करेंगे। इस वजह से इसने वुमेन एजुकेशन के बारे में काफी बात की। इसने बोला डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट के गवर्नमेंट के द्वारा स्कूल खोलने चाहिए, और इसने वर्निकुलर लैंग्वेज के बारे में बात किया, मतलब इंग्लिश के साथ साथ कि लोगों को उनकी नेटिव लैंग्वेज में भी पढ़ाया जाए, क्योंकि अगर नेटिव लैंग्वेज में नहीं पढ़ाओगे तो वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। उसके बाद <clears throat> हंटर कमीशन आया अठारह में, जिसने इसको इवैल्यूएशन किया, जिसने बोला था कि प्राइमरी और एजुकेशन सब कुछ तोड़ दिया इसने, स्टेट का रोल को एक्सटेंड कर दिया कि प्रमोट कर दो एजुकेशन को। पहले तो इसने प्राइमरी और Higher Education को अलग कर दिया, फिर इसने जो कंट्रोल है वो बोला कि ट्रांसफर कर दो किसको, डिस्ट्रिक्ट और म्यूनिसिपल बोर्ड्स को। और इसने सेकेंडरी एजुकेशन को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया कि लिटरेरी होनी चाहिए अप टू यूनिवर्सिटी और वोकेशनल होनी चाहिए फॉर the career. और उसके बाद फिर शिमला एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुई थी उन्नीस सौ एक में लॉर्ड कर्जन के द्वारा। इसका फोकस किस पे था, जीरो से लेकर हंड्रेड तक, मतलब प्राइमरी से यूनिवर्सिटी लेवल तक इसका फोकस था। और इसमें क्रिश्चियन मिशनरीज को बुलाया गया था, इंडिया वालों को नहीं बुलाया गया था। और इसमें कंप्लीट पावर ऑफ एजुकेशन है किसके पास देने की बात की गई थी, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास देने की बात की गई थी। उसके बाद यूनिवर्सिटी कमीशन था उन्नीस सौ दो में, यह भी लॉर्ड कर्जन के अंडर था। वैसे इसको अपॉइंट किया गया था सत्ताईस जनवरी उन्नीस सौ दो में, बट ये इक्कीस मार्च उन्नीस सौ चार को एक्ट बन गया था। और इसके चेयरमैन कौन थे, थॉमस रेल। इन्होंने न्यू फंक्शंस को ऐड करने की बात की गई और पूरा यूनिवर्सिटी का फंक्शन इंट्रोड्यूस करने की बात की। इसको बोला गया कि अलीगढ़, बनारस, डेक्का, पटना, रंगून और नागपुर में यूनिवर्सिटीज बना दो, बट ये नहीं माने। इन्होंने बोला कि हम एस्टेब्लिश नहीं करेंगे। उसके बाद इन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी थी। पहला बोला था कि रिऑर्गेनाइज कर दो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनिवर्सिटीज को। उसके बाद बोला कि अपने खुद के प्रोफेसर अपॉइंट कर सकते हो, एफिलिएट कर सकते हो, नए रूल्स बना सकते हो। सिंडिकेट और सैनिक जो सेनेट है उसका रूल बना दिया कि पचास से लेकर सौ के बीच में होना चाहिए, और बोला कि सिंडिकेट है उसको स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दो ताकि वो टीचर्स को रिप्रेजेंट कर पाए। उसके बाद नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन आया था उन्नीस सौ पांच में। अब इंडिया की एंट्री हो गई थी स्वदेशी मूवमेंट के द्वारा। उन्नीस सौ पांच में एक यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश की गई थी जिसको जादवपुर यूनिवर्सिटी बोला गया है। शांति निकेतन है श्री रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। डॉन सोसाइटी है वो सतीश मुखर्जी के द्वारा आई थी। नंबर ऑफ कॉलेजेस है वो बढ़ रहे थे और जो बर्डन था यूनिवर्सिटीज का वो भी इंक्रीज हो रहा था। इस वजह से उन्नीस सौ तेरह में लॉर्ड हार्डिंज ने इस पे सर्वे करने के बारे में बोला। तो उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ तेरह में रेजोल्यूशन आया एजुकेशन पॉलिसी में, जिसमें यह बोला गया था कि हाँ अब नई यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाए। उसमें एसएनडीटी यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ सोलह में आई थी और बनारस और मैसूर वो भी उन्नीस सौ सोलह में आई थी। उसके बाद पटना की यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ सत्रह में और हैदराबाद की यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ अठारह में एस्टेब्लिश की गई थी। उसके बाद सड़ा हुआ कमिश्नर आया था, that is Sadler commission, Michael Sadleir था जो चौदह सितंबर उन्नीस सौ सत्रह को सेटअप किया गया था। इसको कलकत्ता कमीशन भी बोला जाता है और यह प्रिकर्सर का किसका ten plus two plus three का। और इसने बोला था कि रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटीज बना दो, ऑनर कोर्सेज इंट्रोड्यूस कर दो, मेरिटोरियस स्टूडेंट्स को प्रमोट कर दो, डिफरेंट डिफरेंट फैकल्टीज को इंट्रोड्यूस कर दिया, फिजिकल ट्रेनिंग के लिए डायरेक्टर आ गया, सिलेक्शन कमेटी को भी अपॉइंट कर दिया जाए। इसके बीच एक सेब को सेटअप किया गया था, that is central advisory board of education, जो कि उन्नीस सौ बीस में आया था, बट पैसा ना होने की वजह से उसको खत्म कर दिया गया था उन्नीस सौ तेईस में। सैडलर कमीशन की सारी रिकमेंडेशन सिर्फ कलकत्ता यूनिवर्सिटी के लिए थी और इसके अंदर एक आईयूबी जिसको इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड बोला जाता था उन्नीस सौ पच्चीस में आया था, जिसको आजकल AIU that is association of Indian university के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद हरतो कमेटी आई थी जिसमें हर तरफ से इंप्रूव करने की कोशिश की थी कि इंप्रूवमेंट करो क्वालिटी और एनहांसमेंट को एजुकेशन को, और इसके अंदर सेब को दोबारा एस्टेब्लिश किया गया उन्नीस सौ पैंतीस में, जो अभी तक चल रहा है। ठीक है, वो नाइनटीन फोर्टी फोर में, नाइनटीन नाइनटी फोर में खत्म भी हुआ था, बट वो पॉइंट नहीं है यहाँ पे। उसके बाद सप्रू कमेटी थी उन्नीस सौ चौंतीस में आई, वो यूपी है, उसमें बोला था कि कॉज ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट को चेक करना था, क्योंकि यूपी में जो लोग थे उनको जो सिर्फ किताबी ज्ञान दिया जाता था, लाइफ के बारे में नहीं बताया जाता था।
उसके बाद एबोट वुड रिपोर्ट आई थी 1937 में। एबोट वुड और एच एच वुड है, दो लोग बुलाए थे जो वोकेशनल एजुकेशन के बारे में स्टडी करने के लिए आए थे। इंडिया के तीन स्टेट्स में गए, पहले पंजाब, फिर दिल्ली, फिर यूपी, बट इस रिपोर्ट में कुछ भी नहीं था। उसके बाद वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन आई थी जिसमें महात्मा गांधी जी की पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया गया। वो बोले थे कि सात से चौदह साल तक के बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन होनी चाहिए और मदर टंग को क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए। इसको बेसिक एजुकेशन, बुनियादी तालीम, नई तालीम, बेसिक एजुकेशन भी बोला जाता था। ये चाहते थे कि एक डायनामिक कंसेप्ट होना चाहिए। कमेटी सेटअप की गई इसके अंडर, किसके अंडर, डॉक्टर जाकिर नाइक, जो कि बाद में इंडिया के प्रेसिडेंट भी बने थे। इसने बोला था कि हाँ, इंडिया के बच्चों की बायोलॉजिकल, सोशल, साइकोलॉजिकल नीड्स हैं, उनको फुलफिल करना चाहिए। और लास्ट में हमारे पास सार्जेंट रिपोर्ट आई थी, उन्नीस सौ चौंतालीस में आई थी, जिसमें सेब के अंडर ये काम कर रही थी, जिसमें टेक्निकल एजुकेशन, टीचर्स ट्रेनिंग की बात की गई थी। और ये बहुत बड़े-बड़े सपने लेके आए थे कि चालीस साल के बाद इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम होगा वो फॉरेन एजुकेशन सिस्टम के जैसा होगा, बट किसी वजह से इनको धक्के मार के निकाल दिया। <clears throat> बताइए, <clears throat> प्री इंडिपेंडेंस मैंने आपको जीरो से हंड्रेड तक सारा कवर करवा दिया। अब इसके बाद भी अगर समझ नहीं आता ना, तो उसके बाद, उसके बाद कुछ नहीं कहा जा सकता। <clears throat> अब जब वीडियो एंड होगी उसके नीचे कमेंट करके जाना, ठीक है। दोबारा उस वीडियो को ऑन करना है और उसके नीचे अपनी फीडबैक लिख के जाना। हाँ भी एक और Higher Education की क्लास लेंगे, कल नहीं लेंगे, परसों लेंगे, ठीक है। कल शायद शाम को सात बजे क्लास नहीं होगी, उसमें हम पोस्ट इंडिपेंडेंस पढ़ेंगे। जिस तरीके से हमने प्री इंडिपेंडेंस को खत्म कर दिया, उसी तरीके से हम पोस्ट इंडिपेंडेंस को भी खत्म करेंगे। So this is basically our mega marathon, ठीक है। आप लोग जानते हो मैराथन के लिए हम काफी फेमस हैं। आप unacademy पे भी हमारी मैराथन्स को फॉलो कर सकते हो। unacademy के फ्री प्लेटफॉर्म पे मैंने सबसे ज्यादा मैराथन ली है, फिफ्टी प्लस, पचास से ज्यादा मैराथन आप लोगों को मेरी मिल जाएंगी पेपर वन और पेपर टू की मिला के, और हर मैराथन प्लस तीन आवर्स की है और कुछ तो चार चार घंटे की भी है। तो ये बिल्कुल फ्री है, इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना होता। इसके लिए बस आपको एक रेफरल कोड यूज करना होता है, अनलॉक कोड Talvir Live, या आप यूज करके उनको अनलॉक कर सकते हो, ठीक है जी। तो आप ये सारी क्लासेस को जाके देख सकते हो, बहुत सारी क्लासेस मैंने यहां पे ले रखी हैं।
उसके साथ साथ unacademy पे सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, आप लोगों की इच्छा है। Talvir live referral code use करके सब्सक्राइब कर सकते हो। देखिए फायदा क्या होगा, आपको यहां वहां जाने की जरूरत नहीं रहेगी, एक ही जगह पे आपको पेपर वन, पेपर टू, उसके पीवाईक्यू, उसकी टेस्ट सीरीज, उसके एक्सपेक्टेड एमसीक्यू, उसके क्विजेस, हर चीज आपको एक ही जगह पे मिल जाती है और काफी नॉमिनल चार्जेस पे भी होती है, ठीक है। और अभी तो ऑफर भी चल रहा है कि अगर आप सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन लोगे तो उसके साथ आपको दो मंथ का सब्सक्रिप्शन एक्स्ट्रा मिल जाएगा। यहां पे मैं आपको पूरा पेपर वन भी करवाता हूं, पेपर टू भी करवाता हूं, तो आपको दोनों पेपर मिल जाते हैं। और अगर आपका सब्जेक्ट कुछ और है तो उसके अगर एजुकेटर अवेलेबल होंगे तो वो भी आपको मिल जाएंगे। तो इस कोड से दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, साथ में दस परसेंट क्रेडिट्स को रिडीम कर लीजिए और दो मंथ का जो ये जो स्कीम चल रही है, सिक्स मंथ्स पे भी दो महीने का एक्स्ट्रा मिलता है और ट्वेल्व मंथ पे भी दो महीने का एक्स्ट्रा मिलता है। क्यों? क्योंकि पंद्रह जुलाई से ये जो प्राइसेस हैं वो बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हो तो उससे पहले ले लीजिए, ऐसा ना हो कि फिर बाद में आपको प्राइसेस ज्यादा देने पड़े, ठीक है। क्योंकि आप पढ़ना चाहते हो, सारी चीजें यहां से कवर करना चाहते हो, तो बिना टाइम वेस्ट किए सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए एक बार कमेंट्स में आ जाइए सारे बच्चे, फिर अपन शुरू करते हैं अपनी क्लास को। जल्दी आ जाओ, आ जाओ एक बार। कौन कौन है, कितने कितने का कौन कौन है यहां तो आ जाइए। प्रेजेंट प्रेजेंट प्रेजेंट, जी जी सब बढ़िया, खैरियत, उपस्थित हूं गुरुजी, ठीक है ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं अपनी क्लास को। Higher Education, Higher Education पढ़ेंगे। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं, इससे पहले जो क्लास हुई थी उसमें हमने बच्चे प्री इंडिपेंडेंस पढ़ा था और आप लोगों का प्यार उस पे ऐसे लावे की तरह बरसा, मतलब अठारह हजार से ज्यादा व्यूज हो चुके हैं उसके अड़तालीस घंटे में और पांच सौ से ज्यादा कमेंट्स हो चुके हैं। तो इतना प्यार दिया आपने उस Marathon को। उस Marathon में हमने पूरा प्री इंडिपेंडेंस शुरू से लेके एंड तक सारा खत्म किया था। उसी तरीके से आज इस प्री इंडिपेंडेंस को हम हटा देंगे, अब हम इसको पोस्ट इंडिपेंडेंस पढ़ेंगे। तो कम से कम इतना ही रिस्पॉन्स मुझे फिर से चाहिए, फिर आपको एंशिएंट यूनिवर्सिटीज भी पढ़ा दूंगा, वैदिक पीरियड जो भी जितना भी आता है, ठीक है, वैदिक period, Gupta period, Muslim period, सारी चीजें आप लोगों को करवा दूंगा, ठीक है, अगर आप इसी तरीके से अपना रिस्पॉन्स है वो देते रहोगे। ठीक है जी, आज हमने जो शुरू करना है वो है हमारा पोस्ट इंडिपेंडेंस। पोस्ट इंडिपेंडेंस हमने शुरू करना है, ठीक है। एक second, let me just see कि पोस्ट इंडिपेंडेंस में हमने क्या क्या पढ़ना है। पहले तो देखिए आप ये समझ लीजिए कि लास्ट हमने कौन सा पढ़ा था, लास्ट कमीशन कौन सी थी जो सार्जेंट रिपोर्ट आई थी आफ्टर द वार, ठीक है, सार्जेंट रिपोर्ट है, वहां पे हमने खत्म किया था, वहीं से हम क्या करेंगे, वहीं से हम इसको आगे बढ़ाएंगे। प्लीज देखिए आप अपनी बातें बंद रखिए, मैं फिर से बता रहा हूं, देखिए बीच में अपनी बातें बंद रखिए तो ज्यादा सही रहेगा। पढ़ने के लिए आए हो तो प्लीज पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। पहले हम इसका भी क्रोनोलॉजी लिख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले <clears throat> क्या आया था, राधा कृष्णन कमीशन आया था जैसे ही इंडिया आजाद हुआ। कब आया था? 48 49 में, ठीक है जी। सबसे पहले क्या आया, राधा कृष्णन कमीशन आया। राधा कृष्णन कमीशन आया था 1948 में। उसके बाद नेक्स्ट क्या आया था, मुदालियार कमीशन। ये कब आया था मुदालियार कमीशन? इससे 4-5 साल के बाद आया था। कब आया था? 1952 और 53 में। कौन सा आया था? फिर मुदालियार कमीशन आया था, ठीक है। पहले हम एक इसी तरीके से पूरा सीक्वेंस लिख लेंगे पिछली क्लास की तरह ही, उसके बाद एक एक करके इनके पॉइंट्स को पढ़ने की कोशिश करेंगे। मुदालियार कमीशन के बाद एक कमेटी आई थी, committee on emotional intelligence. Emotional intelligence intelligence ये कब आई थी? 1961 में, ठीक है जी। ये कब आई थी? 1961 में। कब आई थी ये? 1961 में थी।
1961, ठीक है जी, 1961 दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, 1961 में, एक सेकेंड यार, 1961 में नेशनल जो कमेटी बनाई थी इमोशनल इंटेलिजेंस। इमोशनल इंटेलिजेंस के बाद बहुत ही एक इंपॉर्टेंट कमीशन आया था। कौन सा कमीशन था? Kothari commission. Kothari commission, Kothari commission कब आया था? 1964 से 66 तक, 1964 से 1966 तक, 1964 से 1966 तक। क्लियर है? कोठारी कमीशन के बाद फिर क्या आई थी? नेशनल पॉलिसी, पहली इंडिया की पॉलिसी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी 1968 में, ठीक है। इंडिया की पहली एजुकेशन पॉलिसी थी, इंडिया की पहली एजुकेशन पॉलिसी थी, ठीक है जी। यार एक बात सोचो, जो बंदा खुद के नाम लेने में इतना बेशर्म हो, मतलब ऐसा नाम रख दिया उसके घर वालों ने कि उसे नाम लेने में बेशर्मी फील हो रही है, तुम ऐसे लोगों की टेंशन ले रहे हो, है ना। जिस बंदे की इतनी औकात ही नहीं है कि वो अपना नाम तक बता सके, ऐसे लोगों की टेंशन ले रहे हो तुम। निकाल दिया, टेंशन मत लो। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968, 1968 नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी। अरे बहुत परेशान है बेचारा, रहने दो। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968, क्लियर। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बाद फिर एजुकेशन को किसमें ऐड कर दिया था? कंकरेंट लिस्ट में।
कंकरेंट लिस्ट में नेशनल एजुकेशन जो हमारी एजुकेशन थी उसको कंकरेंट लिस्ट में ऐड किया गया था 1976 में, 1976 में। अरे होता है यार, टेंशन मत लो। एजुकेशन को कंकरेंट लिस्ट में ऐड कर दिया गया था 1976 में, 1976 में। 19 इसके बाद क्या आया था, 76 के बाद आपकी next next national education policy आई थी 1986 वाली, मतलब इस पॉलिसी को बेस बना के ये नई पॉलिसी बनाई गई थी, ये नई पॉलिसी बनाई गई थी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी इन 1986। ठीक है, मतलब वो पहली पॉलिसी थी, जो भी इसमें प्रॉब्लम्स आई थी, जो भी चीजें आई थी, तो इनको सुधार के नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 बना दी गई थी। काफी ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव थी, इसको हमने डिटेल में डिस्कस करना। उसके बाद 1986 के बाद 1992 में क्या हुआ था ये बताइए। लेट मी जस्ट एक बार मैं कंफर्म कर लूं। वैसे इसमें वो था जो हमारा आ, क्या बोलते हैं उसको, एक्शन एजेंडा आया था एक हमारा। लेट मी जस्ट मुझे सिर्फ कंफर्म कर लेने दो, मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजन है उसमें कि वो एजेंडा था उसका पर्टिकुलर नाम क्या था, पीओए था जैसे, इतना तो मुझे याद है। 86 के बाद yes, programme of action POA, जिसको बोला गया था प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992। कब आया था प्रोग्राम एक्शन 1992, 1992, ये 1992 में आया था। 1992 के बाद गनानम कमेटी बनाई गई थी, कमेटी 1993 में गनानम कमेटी बनाई गई थी 1992 में। अब इसके अंदर की चीजें हैं वो बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, इसके अंदर की जो चीजें हैं वो बाद में पढ़ लेंगे, टेंशन मत लीजिए, जब इनको डिटेल में पढ़ाऊंगा तो वहां पे आप लोगों को मैं बता दूंगा। गनानम कमेटी। इसके बाद फिर एनटीए का फेवरेट, अब बोल सकते हो एनटीए का फेवरेट जैसे Sam Pitroda committee, Sam Pitroda committee 2005 में, जिसको नेशनल नॉलेज कमीशन भी बोला जाता है, नेशनल नॉलेज कमीशन के नाम से भी इसको जाना जाता है। It is also known as national knowledge commission, national knowledge commission के नाम पे भी इसको जाना जाता है। तो उसके उसके बाद यशपाल कमेटी, कमेटी आई थी 2009 में। 2009 में यशपाल कमेटी बनाई गई। इसके बीच में इक्का दुक्का छोटी छोटी कमेटीज और आई थी। इसके बाद मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं जो आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई थी, ठीक है। वो बीच में एक दो छोटी छोटी कमेटीज हैं, वो इतनी ज्यादा मतलब उसमें एक एक लाइन ही है, तो वो जब मैं पढ़ाऊंगा तब आपको बता दूंगा। फिलहाल के लिए फिर ये ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आने वाली क्लास में मैं पूरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आपको दोबारा करवाने वाला हूं, ठीक है जी। कंप्लीट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, हर पॉइंट को डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। तो इसको फटाफट से नोट करो और एक बार रिवाइज करो, क्योंकि फिर मैं टेस्ट लूंगा और आना चाहिए। सबसे पहले आया राधा कृष्णन कमीशन, उसके बाद मुदालियर कमीशन, उसके बाद कमेटी ऑन इमोशनल इंटेलिजेंस, उसके बाद कोठारी कमीशन, उसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968, उसके बाद एजुकेशन को कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया, उसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 आ गई, उसके बाद प्लान ऑफ एक्शन आया 1992 में, उसके बाद गनानम कमेटी बनाई गई उन्नीस सौ बानवे में, उसके बाद सैम पिटोदरा कमेटी थी जिसको नेशनल नॉलेज कमीशन भी बोला गया, उसके बाद यशपाल कमेटी आई थी, और लास्ट में आपके पास जो हमारी रिसेंट वाली नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है। प्लीज इसका एक बार स्क्रीनशॉट मार लीजिए, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं इसको आगे कंटिन्यू करता हूं, ठीक है। उसी तरीके से एक एक करके पढ़ेंगे। हो गया, हो गया, डन डना डन। चलिए अब हम एक एक करके इनको पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो शुरुआत कहां से हुई थी बताइए, लेट्स फाइंड आउट की शुरुआत कहां से हुई थी। सबसे पहली पहला कमीशन कौन सा आया था, फटाफट से बताइए, आप लोग बताओगे। राधा कृष्णन कमीशन, राधा कृष्णन कमीशन, 1948 से 49, 1948 से 49 आया था। अच्छा, राधा कृष्णन कमीशन में कौन-कौन सी चीजें थी, कौन-कौन से पॉइंट्स थे, उसको डिस्कस करने से पहले ना एक और चीज जो मुझे यहां पे आप लोगों को बतानी है, पहले मैं वो बताता हूं, इसको बाद में पढ़ेंगे। उससे पहले ना एक और चीज है यहां पे, मैं एक, एक second, let me just confirm it, उसके बाद मैं आपको बताता हूं। यस, इससे पहले, इससे पहले देखते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद ना, पोस्ट इंडिपेंडेंस जब हुआ इंडिया का, मतलब इंडिया आजाद हुआ ना, तो उस टाइम पे बेसिकली तीन इंस्टीट्यूशंस बनाए गए थे। कोई बता सकता है कौन से तीन इंस्टीट्यूशंस बनाए गए थे जिसने बहुत ड्रास्टिकल चेंज लेके आ गया था? ठीक है जी, तीन इंस्टीट्यूशंस बनाए गए थे। कौन कौन से इंस्टीट्यूशन बनाए गए थे? पहले A I C T, A I C T E, All India Council on Technical, All India, अच्छे से बजाते हैं रुको, All India Council of Technical Education, Technical Education, पहले ये कंप्लीट कर लूं। ये कब आया था? 1945 में आया, 1945 में, 1945 में कब आया था? 1945 में। मतलब इसने सारा जो टेक्निकल एजुकेशन था उसका सारा कार्य भाग था इसने संभाल लिया। इसने क्या कर दिया, जो पूरा टेक्निकल एजुकेशन था वो इसने अपने कंट्रोल में ले लिया 1945 में। ये बिफोर इंडिपेंडेंस ही था, मतलब हो गया था, शुरुआत हो गई थी। उसके बाद यूजीसी बनाया गया, that is University Grant Commission, University Grant Commission 1953 आया था ये 1953 में, ठीक है, 56 में इसको स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दी गई थी।
फिर इसको स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दी गई थी, ठीक है। वो 1956 में हुआ था, 1956 में। और तीसरा जो बॉडी थी National Council of Education Research and Technology, NCERT, NCERT 1961। NCERT basically किस पर्पस के लिए था? स्कूल एजुकेशन के लिए था, ठीक है। आप एनसीईआरटी की जो बुक्स देखते हो, ठीक है, एनसीईआरटी के अंडर जो भी कोर्सेज वगैरह चलते हैं वो, तो इसका बेसिक पर्पस स्कूल एजुकेशन था, इसका बेसिक पर्पस Higher Education था, इसका बेसिक पर्पस Higher Education था, और इसका बेसिक पर्पस यही, ठीक है, टेक्निकल एजुकेशन ही था। ये बेसिकली टेक्निकल एजुकेशन के साथ ही डील करता था, ये आपका बेसिकली टेक्निकल एजुकेशन के साथ ही डील करता था, ये पूरे का पूरा टेक्निकल एजुकेशन के साथ ही डील करता था, ठीक है जी। यहां तक किसी को कोई डाउट है तो पूछ लीजिए, ठीक है। ये भी आप लोगों ने याद रखना है, पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। देखो यूजीसी के तो फंक्शंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है, यूजीसी का रोल, यूजीसी के फंक्शंस बहुत ज्यादा पेपर में पूछे जाते हैं, तो ये भी आप लोगों ने याद रखना है। यूजीसी बना कब था? 1953 में, और 56 में इसको स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन मिली थी। उसी तरीके से जो एआईसीटी था वो बना 1945 में था और 1987 में इसको भी स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दी गई थी, इसको भी स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन है वो दे दी गई थी 1956 में। बात समझ आई? चलिए अब हम पढ़ते हैं राधा कृष्णन कमीशन। देखिए राधा कृष्णन कमीशन है वो उन कमीशंस में था जो सबसे पहले आए थे। मतलब ये समझ लीजिए इस कमीशन को क्या नाम दिया गया था, एक सेकेंड, इस कमीशन का नाम क्या रखा गया था? University commission. This commission is also known as university commission. इस कमीशन का क्या नाम रखा गया था? यूनिवर्सिटी कमीशन रखा गया था। और चेयरमैन कौन थे? श्री एस राधाकृष्णन। और बना कब था? डेट भी जरूरी है याद रखनी, दिसंबर 6 1948, ठीक है। डेट भी याद रखनी जरूरी है, डेट भी याद रखनी जरूरी है, 1948।
और इसने क्या सुजेस्ट किया था? सुजेस्ट सेटिंग यूजीसी, मतलब यूजीसी के बारे में पहले भी बात हुई थी, बट इसकी सुजेशंस को सीरियसली लिया गया था, इसकी सुजेशंस को सीरियसली लिया गया था। अच्छा, डॉक्टर राधाकृष्णन कौन है, उनका क्या रोल है हमारी एजुकेशन में और उनके नाम पे क्या है इंडिया में, कुछ खास है डॉक्टर राधाकृष्णन से रिलेटेड, बताइए बताइए। 5 सितंबर, ठीक है, यस, चलो बहुत अच्छी बात है। और इसने बोला था कि <clears throat> लीडरशिप स्किल्स प्रोवाइड करे जाएं स्टूडेंट्स को या टीचर्स को, लीडरशिप स्किल्स मतलब एक होलिस्टिक डेवलपमेंट की बात करी जाए, क्योंकि प्री इंडिपेंडेंस में कुछ हुआ नहीं था, ठीक है। प्री इंडिपेंडेंस में अंग्रेजों ने अपने हिसाब से चीजों को सही किया, उनको जैसा लगता था वो वैसे करते रहे। तो इन्होंने बोला था कि हाँ ये होना चाहिए। नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात की गई कि लोग हैं वो नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने। क्या बने? एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने। क्या बने? रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने, ठीक है जी, ये रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने, ये इन्होंने बोला था। और इन्होंने क्या बोला था? रूरल यूनिवर्सिटी सेटअप करने के बारे में बोला था। और उसके साथ एक और चीज बोली थी, कौन सी रूरल यूनिवर्सिटी के साथ एक और पॉइंट था, कौन सा? वैल्यू एजुकेशन। वैल्यू एजुकेशन के बारे में भी इन्होंने बोला था। रूरल यूनिवर्सिटी की बात की थी, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी और ये सेटअप करने की बात की थी। और इन्होंने क्या बोला था कि जो हमारा जो हमारा सेकेंडरी सिस्टम है ना, सेकेंडरी एजुकेशन है, वो बहुत ज्यादा खराब हो चुका है। सेकेंडरी एजुकेशन है ना, वो कोलैप्स हो चुका है। मतलब हमारा सबसे वीक लिंक क्या है? सेकेंडरी एजुकेशन। मतलब सेकेंडरी लेवल पे जो एजुकेशन दी जा रही है वो बिल्कुल खराब दी जा रही है। तो वो बोल रहे थे कि जो सेकेंडरी एजुकेशन है ना वो एकदम से कोलैप्स हो चुका है, उसको सुधारने की जरूरत है, उसको सुधारने की जरूरत है, उसको इंप्रूव करने की जरूरत है, ठीक है जी।
ओके, यस। और एक और पॉइंट यहां पे लिख लीजिए, इन्होंने जनरल एजुकेशन की बात भी की, ठीक है। सारे पॉइंट्स उसी तरीके से पढ़ेंगे जैसे पहले पढ़ते थे। जनरल एजुकेशन की बात भी इन्होंने की थी, ठीक है। तो ये बेसिक पॉइंट्स हैं जो आप लोगों ने याद करने हैं। फटाफट से कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिए, फटाफट से अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिए। क्लियर है जी? तो ये आप लोगों ने राधा कृष्णन कमीशन के सारे पॉइंट्स हैं वो नोट डाउन कर लिए। राधा कृष्णन के कमीशन के बाद कौन सा कमीशन आया था, फटाफट बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए, राधा कृष्णन कमीशन के बाद कौन सा कमीशन आया था? मुदालियार कमीशन, मुदालियार कमीशन 1952-53, 1952 1953 में। मुदालियार कमीशन अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट मिशन कमीशन था, जो कि याद रखना है आपने। लक्ष्मण स्वामी मुदालियार थे, ठीक है, जो लक्ष्मण स्वामी मुदालियार थे वो उस टाइम पे बेसिकली कौन सी पोस्ट पे थे? वो उस टाइम पे वीसी थे, किसके? मद्रास यूनिवर्सिटी, ठीक है जी। मद्रास यूनिवर्सिटी के क्या थे? वो वीसी थे, वाइस चांसलर थे किसके? मद्रास यूनिवर्सिटी पे। डेट कितनी याद रखनी है इसकी? 23 सितंबर 1952। डेट याद रखनी है, डेट इंपॉर्टेंट है, 1952, 23 सितंबर 1952। और इस कमीशन को एक और नाम दिया जाता है, कौन सा? Secondary commission. पहले वाला यूनिवर्सिटी कमीशन था, इस कमीशन को सेकेंडरी कमीशन भी बोला जाता है। This commission is also known as secondary commission. Secondary commission के नाम से भी इस कमीशन को जाना जाता है। इसने और बोला कि मल्टीपर्पज स्कूल सेटअप करो, स्कूल सेटअप करो, साथ में वोकेशनल एजुकेशन के बारे में भी बात की, वोकेशनल एजुकेशन के बारे में भी बात की। किसके बारे में? वोकेशनल एजुकेशन के बारे में भी बात की। क्लियर है जी? यस, थ्री प्लस फोर का फंडा था इसमें। कौन सा? थ्री प्लस फोर, तीन चार याद रखना आपने, मतलब तीन सेकेंडरी और जो आपका फॉर Higher Education, सेकेंडरी और Higher Education, ठीक है। ये सेकेंडरी, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, और ये Higher Education, सेकेंडरी और Higher Education, ठीक है, ये आप लोगों ने याद रखना है। और इसने बोला था कि जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है ना वो एकदम से कोलैप्स हो चुका है, तो आइडियल सिटीजन होने चाहिए, ठीक है। ये पॉइंट पहले भी था, यहां पर भी था। आइडियल सिटीजन की बात की गई थी। आइडियल सिटीजन का मतलब कि सिर्फ किताबों तक नहीं रखना, उससे आगे जाना है, आगे जाना है। That there should be no discrimination, no discrimination at all. यहां पे किसी तरीके की कोई भी डिस्क्रिमिनेशन होना नहीं चाहिए, मतलब कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। क्लियर है जी? और क्या बोला था कि होम साइंस और एग्रीकल्चर, सो एग्रीकल्चर इसको इंट्रोड्यूस करने की बात की थी, मतलब कंपलसरी बताने की बात की थी। किसको? कि होम साइंस को गर्ल्स के लिए और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज में या मतलब कॉलेजेस में जो विलेजेस है वहां पे इसको क्या कर दिया जाए, इंप्लीमेंट कर दिया जाए, ठीक है, कि जो गर्ल्स हैं वो होम साइंस की पढ़ाई करेंगी ही करेंगी। ये इन्होंने जरूरी बोल दिया था कि जो होम साइंस की पढ़ाई है वो गर्ल्स करेंगी ही करेंगी। क्लियर है जी? साथ में यहीं पे आप मेंशन कर लीजिए, स्कूल्स को मेडिकल फैसिलिटीज भी दी गई, स्कूल्स को मेडिकल फैसिलिटीज भी दी गई ताकि बच्चों के जो फिजिकल वेलबींग है उस पे भी काम किया जा सके, जो फिजिकल वेलबींग है उस पे भी काम किया जा सके। क्लियर है जी? जो फिजिकल वेलबींग है उस पे काम किया जा सके। क्लियर है? नोट डाउन कर लिया?
आजकल लड़के भी करते हैं। अब देखिए, अब <clears throat> क्या कर सकते हैं, करते तो आजकल लोग बहुत कुछ हैं, है ना। अगर गिनाने लग जाओ तो फिर क्या ही हो जाएगा, है ना। एक बार टिकटॉक पे तो जाके देखो, है ना, इंस्टाग्राम की रील्स पे तो जाके देखो क्या क्या हो रहा है। लड़के मंगलसूत्र पाई रखते हैं, देखो, समझ रहे हो ना, गलों में मंगलसूत्र सिंदूर तक डाल रखा होता है, और फिर बोलते हैं कि देश तरक्की नहीं कर रहा, हमें जॉब्स नहीं मिल रही। तुम्हारे लक्षण है क्या जॉब वाले? <laughs> चलिए देखिए, इसके बाद ये जो मुदालियर कमीशन है ना, इसके बाद वैसे तो इमोशनल इंटेलिजेंस वाला पॉइंट पढ़ना है, बट उसके साथ ना यहां पे गर्ल्स एजुकेशन की बात हुई थी। किसकी? गर्ल्स एजुकेशन की बात हो रही थी, गर्ल्स एजुकेशन के बारे में बात हुई थी। तीन प्लस चार का मतलब तीन का सीनियर सेकेंडरी और चार का Higher Education सिस्टम। मतलब इनको लगता है ना कि हमारा ना जो एवोल्यूशन हुआ था ना, हम नीचे से ऊपर की तरफ नहीं जा रहे, ऊपर से नीचे की तरफ जा रहे हैं। पहले इंसान पत्ते पहनते थे, आज कपड़े पहन रहे हैं, और ये अब कपड़ों की जगह पे खुद पत्ते पहन रहे हैं। मतलब इनका एवोल्यूशन अलग ही तरीके से चल रहा है। ये जो रील वाले आते हैं ना, गर्ल्स एजुकेशन के बारे में ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। गर्ल्स एजुकेशन में 1958 59 में एक कमेटी बनाई गई थी। क्या नाम था कमेटी का? National committee on women education. National committee on women education किसकी सरपरस्ती में बनाई गई थी? किसकी सरपरस्ती में बनाई गई थी? दुर्गाबाई देशमुख। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है, दुर्गाबाई देशमुख, इनका नाम आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। जो पहला सिर्फ गर्ल्स के लिए जो इनिशिएटिव लिया गया था उसका नाम आप लोगों ने याद रखना है, दुर्गाबाई देशमुख। उसके बाद 1962 में national council, national council of women's education, women's education बनाया गया था।
हंस मेहता, इसमें नाम याद रखना आपने हंस मेहता, इसमें नाम क्या याद रखना है? हंस मेहता, ठीक है, यहां पर नाम याद रखना है हंस मेहता। और उसके बाद 63 में बख्तावा सलाम कमेटी, 1963 में एक और कमेटी बनाई गई थी, वक्ता बी एच ए, एक सेकंड स्पेलिंग देख लूं, के टी ए, बख्तावत सलाम कमेटी, ठीक है। कमेटीज के नाम ही याद रखने हैं आपको, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहां से क्वेश्चन बहुत रेयर पूछा जाता है, बहुत रेयर क्वेश्चन पूछा जाता है, क्लियर है। तो ये गर्ल्स एजुकेशन के बारे में पहले तो यार बताओ फटाफट से कमेंट करके बताओ, मजा आ रहा है? आज आपका रिस्पॉन्स बहुत कम आ रहा है, पता नहीं क्यों, क्या हुआ आज ना आप लोगों का रिस्पॉन्स बहुत कम आ रहा है, पता नहीं तो जॉकर ने तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया, जॉकर ने दिमाग खराब कर दिया क्या? आ रहा है ना तो थोड़ा रौनक दिखाओ। चलिए यहां तक समझ आया। इसके बाद नेक्स्ट कमेटी कौन सी थी या नेक्स्ट इसके बाद कौन सा आया? कमेटी ऑन इमोशनल इंटेलिजेंस 1961 में, committee on emotional intelligence, emotional intelligence पे कमेटी बनाई गई थी। ये किसके? जी जी रौनक देख रहा हूं, देख रहा हूं रौनक, बिल्कुल बिल्कुल, अरे आप लोगों से ही रौनक है। डॉक्टर संपूर्णानंद, नाम याद रखना आपने, डॉक्टर संपूर्णानंद। क्या नाम था? डॉक्टर संपूर्णानंद।
All round development of students, all round development of students की यहां पे बात की, ठीक है। इसमें ज्यादा कुछ बात कही नहीं थी, यह था कि हां जो इमोशनल एस्पेक्ट है उसको इग्नोर नहीं करना, उस पर भी काम होना चाहिए। ऑल राउंड डेवलपमेंट की बात हो रही थी। संपूर्णानंद, ठीक है जी, संपूर्णानंद के नाम पे ये बनी थी। यहां तक समझ आ गया तो बताइए, क्योंकि इसके बाद जो नेक्स्ट कमीशन आने वाला है वो बहुत धांसू होने वाला है, दस मिनट लगेंगे इस पे। कोठारी कमीशन, अब इसकी बहुत सारी रिकमेंडेशन है, तो मैं क्रिस्पी वे में आप लोगों को याद करवाऊंगा। 1964 से 66 कोठारी कमीशन, कोठारी कमीशन है जो one of the most important commission है, जिसको याद करना ही करना है। पहले तो ये देखिए ये किसके नाम के अंडर आएगा, दौलत सिंह कोठारी। रिपोर्ट क्या थी, रिपोर्ट का नाम क्या था, एंड। अब ये बोलना सर एंड रिपोर्ट का मतलब education and national development, education and national development. पहले तो ये लिखो, इस रिपोर्ट का नाम क्या था, एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट। क्या बोला था कि 6% जीडीपी का किस पे लगना चाहिए, एजुकेशन पे। और कोठारी जी बोल गए बोल गए बोल गए, और ये अप्लाई कब हुआ, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में। 6% बोले थे, क्या बोले थे, 6% एजुकेशन पे लगना चाहिए, और लगा कब, 2020 में। वो भी अभी इंप्लीमेंट हुआ नहीं, अभी भी होगा या नहीं होगा वो बात की बात है। एक और बात की रिस्ट्रक्चरिंग, रिस्ट्रक्चरिंग पैटर्न कौन सा, 10 प्लस 2 प्लस 3 इन्होंने बोला था, ठीक है, ये इंप्लीमेंट हो गया था, ठीक है, ये इंप्लीमेंट हो गया, ये इंप्लीमेंट हो गया था 90, मतलब तभी से इंप्लीमेंट हो गया था। तीन जो 10 प्लस 2 प्लस 3 वाला सिस्टम था इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था।
और ये बेस बना था किसके लिए? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968। मतलब ये बेस बना, इसको बेस बना के नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968 बनाई गई थी, 1968 पॉलिसी बनाई गई थी। यहां तक बताइए किसी को कोई दिक्कत? इसकी चार थीम्स थी, फोर थीम्स थी जो मैंने आप लोगों को क्लास में भी याद करवाई थी। चार थीम्स थी। पहला क्या था? इंक्रीज प्रोडक्टिविटी। पहला क्या था कि प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करो। दूसरा क्या था? नेशनल इंटीग्रेशन, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करो जिससे नेशनल इंटीग्रेशन बढ़ेगी। PIMS, P I M S, modernisation, modernisation. और एस फॉर क्या था? Social moral development, moral development. और इसका निमोनिक क्या था? पिम्स, पी I am S. ठीक है, ये भी हमने क्लास में ही बनाया था। P I M S, productivity, integration, education, modernisation. Clear है जी? इस कमीशन में पांच कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, मतलब पांच कंट्रीज के लोग थे। क्या नाम था, क्या निमोनिक बनाया था? पांच कंट्रीज का एक निमोनिक बनाया था, जल्दी बताओ फटाफट। फर्जी, F A R J E. कौन कौन सी कंट्रीज थी लिखो? England, America, France, England, France, A for America, J for Japan, F A R for Russia. I think R for Russia, yes, R for Russia. ठीक है जी, हमने इस पूरी पूरे में बहुत सारे निमोनिक्स बनाए थे, हमने यहां पे बहुत सारे निमोनिक्स बनाए हैं, फटाफट से लिखो। देखो थीम्स का भी निमोनिक है हमारे पास, हमारे पास रिपोर्ट के नाम का भी निमोनिक है, हमारे पास पांच कंट्रीज का भी निमोनिक है, और क्या चाहिए बताओ? खुद से पढ़ने बैठोगे तो कोठारी जी परेशान कर देंगे तुम्हें, हमसे पढ़ोगे तो मजा आएगा। वो अलग बात है, मैं थोड़ा गलत पढ़ाता हूं कभी कभी, इसी वजह से हजार बारह सौ बच्चे आ जाते हैं क्लास में, पता नहीं क्यों आ जाते हैं। तो पहले तो ये इतना नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद यहां पे एक और पॉइंट जो इसी से मिलता जुलता है वो था, इस रिपोर्ट के फोर सेक्शन थे। फोर सेक्शन थे कौन सी रिपोर्ट के? एंड रिपोर्ट के। जो एंड रिपोर्ट थी ना उसके चार सेक्शन थे। उन चार सेक्शंस को लिखो। पहला था, पहला था वो जनरल प्रॉब्लम से डील करता था। पहला किससे डील करेगा? जनरल प्रॉब्लम से। दूसरा different education level, different education levels, अलग अलग एजुकेशन के लेवल्स के साथ डील करेगा। तीसरा डील करता था इंप्लीमेंटेशन, इंप्लीमेंटेशन की बात करता था। और जो चौथा सेक्शन था वो किसकी बात करता था? Supplementary paper, supplementary papers. देखो एक पेज पे मैंने कोठारी कमीशन 50% से ज्यादा पढ़ा दिया आप लोगों को। एक पेज पे कोठारी कमीशन कितना पढ़ा दिया, इस खुशी में एक बार हंस के दिखा दो। कोठारी कमीशन इतना सारा लिख दिया, एक बार हंस के दिखा दो फटाफट से कमेंट सेक्शन में, पता चल जाए कि क्लास चल रही है, हजार बच्चा लाइव है। और ये जो रिपोर्ट थी ना कोठारी की, मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव थी, मतलब इससे पहले किसी ने भी इतना डिटेल में कुछ बोला नहीं था, बहुत ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव थी, मतलब ऑलमोस्ट हर एस्पेक्ट को इसने डील किया था। क्यों? क्योंकि इसने, इसने एक एजुकेशन का ब्लूप्रिंट बना दिया था। एजुकेशन, इंडियन एजुकेशन सिस्टम का एक ब्लूप्रिंट तैयार कर दिया था इसने। फटाफट से लिखते जाओ, देखो पॉइंट्स बहुत सारे हैं, पूरा ब्लूप्रिंट बना दिया था। ठीक है जी, तो यहां तक नोट कर लिया। अभी ये खत्म नहीं हुआ, ठीक है, कोठारी कमीशन में बहुत सारी चीजें हैं, अभी एक कुछ और पॉइंट्स हैं इसके, वो यहां पे डिस्कस करेंगे। कोठारी कमीशन, यहां पे लिख देता हूं, ठीक है, यहां पे लिख देता हूं। इसके अंदर ना <clears throat> तीन कैटेगरीज बना दी गई थी। क्या कर दिया गया था? तीन कैटेगरीज बना दी गई थी। कौन कौन सी, किसी को याद है कौन कौन सी कैटेगरी बनाई गई थी? तीन कैटेगरीज बना दी गई थी। पहला था इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन, इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन कि इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन होना जरूरी है, इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन होना बहुत जरूरी है। दूसरा qualitative improvement, qualitative improvement, qualitative improvement, qualitative improvement. और तीसरा क्या था? एक्सपेंशन ऑफ अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटीज को एक्सपेंड किया जाए, अपॉर्चुनिटीज को एक्सपेंड करने की बात की गई थी। क्लियर है जी, याद रहेगा? तीन पॉइंट्स थे। पहला कि एजुकेशन का एक इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, क्वालिटेटिव इंपॉर्टेंस दे दी गई और अपॉर्चुनिटीज को और बढ़ा दिया जाए और आगे ले जाए। क्लियर है जी? चलिए, इसमें एक और कंसेप्ट आया था SUPW। SUPW stands for socially useful productive work, socially useful productive work, ठीक है, ये आप लोगों ने याद रखना है। SUPW का कंसेप्ट आया था, SUPW का कंसेप्ट आया था जो आप लोगों ने यहां पे रखना है, सोशली यूजफुल प्रोडक्टिव वर्क। उसके साथ नेक्स्ट कंसेप्ट आया था common school concept. Common school का मतलब क्या था कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। कॉमन स्कूल का कंसेप्ट क्या था कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, there should be no discrimination. ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्राइवेट स्कूल में एडमिशन मिलेगा या ऐसा होगा, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, ताकि किसी तरीके से कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो। There should be no discrimination at all, equality की बात की गई थी। उसके बाद एक और कंसेप्ट आया था नेबरहुड स्कूल।
Neighbourhood school. Neighbourhood school में क्या था कि बच्चों को उनके मतलब एरिया के अंदर ही स्कूल मिलना चाहिए। क्या होना चाहिए? स्कूल। कि जो पहली से फर्स्ट क्लास से लेके फिफ्थ क्लास के बच्चे हैं उनका जो स्कूल है ना वो एक किलोमीटर के डिस्टेंस में होना चाहिए। कितना? एक किलोमीटर के डिस्टेंस में। मतलब कोई बच्चा पहली से लेके पांचवी क्लास तक पढ़ता है तो उसका जो विद्यालय होगा वो एक किलोमीटर के सेक्शन के अंदर होगा, एक किलोमीटर के अंदर होगा। और दूसरा जो पांचवी से आठवीं तक है उसका डिस्टेंस कितना था? थ्री किलोमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थ्री किलोमीटर हो जाएगा। ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स हैं, मैं आपको निकाल निकाल के लिख रहा हूं इसमें ताकि आपको थोड़ा सा मतलब जब खुद भी पढ़ो ना तो याद रहे कि सर ने ये पॉइंट्स सारे करवा दिए थे। और इसने कौन सी अप्रोच को यूज किया था? Man power approach. Man power approach, man power approach का मतलब क्या था कि भाई एजुकेशन के साथ साथ इंसानों की भी वैल्यू होनी चाहिए। मतलब क्या हुआ? मैन पावर अप्रोच का मतलब इंसानों को उनके एक्सपीरियंस के बेस पे या उनके स्किल्स के बेस पे जॉब मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर किसी ने डिग्री कर रखी है तो उसे जॉब मिल जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं था। इंडियन एजुकेशन सर्विसेज को एस्टेब्लिश किया गया। इंडियन एजुकेशन सर्विस को भी इसी, इसी के दौरान एस्टेब्लिश किया गया था। इंडियन एजुकेशन सर्विस जिसको आईईएस का नाम दिया गया था ताकि एजुकेशन को और बढ़ावा दिया जा सके, एजुकेशन को और बढ़ावा दिया जा सके। क्लियर है जी? उसके बाद फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन किसको मिलनी चाहिए, किसके लिए बोला था कि 6 से लेके 14 साल के बच्चे हैं जो। कौन सा आर्टिकल था? Article 45, article 45 of DPSP, 45 article directive principle of state policy, DSPS, DPSP, sorry DPSP. Clear है जी? यहां तक पढ़ा है, बताइए।
Is it clear? किसी को इसमें बात में कोई दिक्कत? यहां तक समझ आ गया? जितने पॉइंट्स हैं, ठीक है, थ्री कैटेगरीज आया, एस यू पी डब्ल्यू आया, कॉमन स्कूल आया, नेबरहुड स्कूल आया, फ्री और कंपलसरी एजुकेशन की बात हुई, छह से चौदह साल तक के बच्चों को पैंतालीस जो <clears throat> आर्टिकल के अंडर है वो एजुकेशन की बात हुई। क्लियर है जी यहां तक? अरे directive principle of state policy, polity में पढ़ा नहीं आप लोगों ने? Is it clear? यहां तक बताइए। अब इसके अंदर एक और पॉइंट था जो बहुत ही ज्यादा जरूरी था, वो क्या था? अभी यही है, कोठारी कमीशन ही चल रहा है। कौन सा? थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला। कौन सा? Three language formula, three language formula, three language formula. इसमें क्या था कि भाई बच्चों को उनकी मदर टंग में एजुकेशन मिलनी चाहिए, मतलब अलग-अलग लेवल के लिए एजुकेशन की बात की थी, अलग-अलग लेवल के लिए मातृभाषा, मतलब पहली से, मतलब जो प्राइमरी एजुकेशन है ना उसके लिए कि भाई उनकी जो रीजनल लैंग्वेज है उसमें पढ़ाई करवानी चाहिए उनको, रीजनल लैंग्वेज में उनको पढ़ाई करवानी चाहिए, या मदर लैंग्वेज जो उनकी रीजनल लैंग्वेज है वहां पे। क्लियर? उसके साथ साथ जो दिव्यांग स्टूडेंट्स होते थे उनकी एजुकेशन को भी प्रमोट करने की बात बोली गई थी।
उनकी एजुकेशन को भी प्रमोट करने की बात की गई थी ताकि एजुकेशन में इक्वालिटी रहे, ताकि एजुकेशन में इक्वालिटी रहे। जो हैंडीकैप स्टूडेंट्स होते हैं, डिफरेंटली एबल स्टूडेंट्स होते हैं, उनके लिए। न्यू यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करने की बात की, न्यू यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करने की बात की गई। किसकी बात की गई? न्यू यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करने की बात की गई कि और नई यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाए। मैंने पहले बताया था ना, ये काफी डिटेल्ड में है और हम इसके सारे पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। वी विल ट्राई कि इसके सारे पॉइंट्स हैं वो आपके कवर हो जाएं। और ये बेस बना था, it became base for national education policy 1960, जो इंडिया की पहली एजुकेशन पॉलिसी थी उसके लिए ये बेस बना था। उसके लिए ये क्या बना था? उसके लिए ये बेस बना था। अब देखिए जितने पॉइंट्स वो देके गया वो तो हमें देखने ही पड़ेंगे ना, है ना, जितने पॉइंट्स वो देके गए हैं वो तो सारे देखने ही पड़ेंगे। और एक और पॉइंट रह गया last, that is value education. इसमें भी इसका बहुत बड़ा रोल था, वैल्यू एजुकेशन। एक और पॉइंट ऐड कर लीजिए, वैल्यू एजुकेशन। दम तो रहा है बोले कोठारी की बातों में। अब देखो क्या कर सकते हैं, देखो इसको किताब से पढ़ोगे ना तो एकदम से दिमाग का दही हो जाएगा, एकदम दिमाग खराब हो जाएगा अगर इसको किताब से पढ़ोगे। अदरवाइज यहां पे इस तरीके से पॉइंट से पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, इस तरीके से पॉइंट्स की हेल्प से पढ़ोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है जी, क्लियर है? चलिए फटाफट से रिवाइज करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्लास में खत्म नहीं होगा। कोठारी कमीशन के बाद जो बाकी के टॉपिक्स हैं वो अगले सेशन में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब मैं फटाफट से आपको रिवाइज करवा देता हूं, ठीक है, फटाफट से रिवाइज करते हैं।
सबसे पहले राधा कृष्णन कमीशन आया 1948-49 में, उसके बाद मुदालियर कमीशन आया 1953 से 52 से 53 में, उसके बाद इमोशनल इंटेलिजेंस पे कमेटी आई थी 1961 में, उसके बाद कोठारी कमीशन 1964 से 66, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968, एजुकेशन कंकरेंट लिस्ट में ऐड किया गया 1976 में, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 में, पॉइंट ऑफ जो एक्शन था, जो एजेंडा था हमारा, वो 1992 में आया। उसके बाद गनानम कमेटी 1993 में, सैम पिटोदरा कमीशन जिसको नेशनल नॉलेज कमीशन भी बोला जाता है 2005 में, उसके बाद यशपाल कमेटी 2009 में, उसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में। राधा कृष्णन कमीशन 48-49 में आया था, जिसको यूनिवर्सिटी कमीशन भी बोला जाता है। श्री राधा कृष्णन है जो 6 दिसंबर 1948 को एस्टेब्लिश किया गया था। इसने रूरल यूनिवर्सिटी की बात की, वैल्यू एजुकेशन की बात की, जनरल एजुकेशन की बात की, लीडरशिप स्किल स्किल को डेवलप करने की बात की और बोला कि ये नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी जरूरी है। यहां पर सेटिंग अप करने की बात की गई कि इसको यूनिवर्सिटी कमीशन यूजीसी को यूजीसी को सेटअप करने की बात की गई और इस कमीशन को हम यूनिवर्सिटी कमीशन भी बोला जाता है कि उस टाइम पे हमारा जो सेकेंडरी एजुकेशन सिस्टम था वो बिल्कुल कोलैप्स हो गया था। पोस्ट इंडिपेंडेंस में तीन इंस्टीट्यूशंस को सेटअप किया गया था। AIC All India Council for Technical Education 1945 में एस्टेब्लिश किया गया था और 87 में उसको रिकॉग्निशन दी गई थी स्टैट्यूटरी। उसी तरीके से यूजीसी एस्टेब्लिश 1953 में और जो स्टैट्यूटरी ओहदा है वो 1956 में दिया गया था। उसके बाद एनसीईआरटी है वो 1961 में ही एस्टेब्लिश किया गया था। उसके बाद मुदालियर कमीशन है जो एलएसएम मुदालियर जो वीसी थे उस टाइम पे मद्रास यूनिवर्सिटी के, जिन्होंने 23 सितंबर 1952 को ये बनाया था। इसको सेकेंडरी कमीशन भी बोला जाता है, जिसमें मल्टीपर्पज स्कूल, वोकेशनल एजुकेशन की बात की, होम साइंस और एग्रीकल्चर की बात की, साथ में मेडिकल फैसिलिटीज की बात की। बोला कि आइडियल सिटीजन होने चाहिए क्योंकि वहां पर नो डिस्क्रिमिनेशन, मतलब एक वुमेन एजुकेशन के बारे में भी उन्होंने बात की थी। तो मुदालियर में मैंने आपको बताया था तीन चार याद रखना है, तीन मतलब सेकेंडरी एजुकेशन और चार मतलब Higher Education की बात की। उसके बाद गर्ल्स एजुकेशन के बारे में तीन कमेटीज आई थी 1958 और 59 में। जो सबसे पहली कमेटी आई थी national commission committee on women education, जिसको दुर्गाबाई देशमुख ने चेयर किया था। उस तरीके से 1962 में national council on women's education आया था, जिसको हंस मेहता के द्वारा किया गया था, और 1963 में बख्तर सलाम कमेटी एस्टेब्लिश की गई थी। उसके बाद 1961 में कमेटी आई थी इमोशनल इंटेलिजेंस, जो डॉक्टर संपूर्णानंद के अंडर थी, और इसमें ऑलराउंड डेवलपमेंट ऑफ स्टूडेंट्स के बारे में बोला गया था। उसके बाद आया था कोठारी कमीशन, बहुत ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव था, इसने पूरे एजुकेशन सिस्टम का एक ब्लू दिया। नाम क्या था? दौलत सिंह कोठारी, जिसने रिस्ट्रक्चरिंग कर दिया था ten plus two plus three का सिस्टम, और ये बेस बना था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के लिए। इसने जो रिपोर्ट दी थी वो एंड रिपोर्ट थी, जिसको एजुकेशन और नेशनल डेवलपमेंट भी बोला जाता है। इसने बोला था कि छह परसेंट है जीडीपी का एजुकेशन पे लगना चाहिए, जो कि 2020 में जाके लगा। इसका पिन्स है वो चार थीम्स थी, प्रोडक्टिविटी, इंटीग्रेशन, मॉडर्नाइजेशन और सोशल मॉरल डेवलपमेंट। पांच कंट्रीज के लोग इसमें ऐड हुए थे, इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका, जापान और रशिया, जिसका निमोनिक्स था फर्जी। और चार सेक्शंस थे इस रिपोर्ट के। जनरल प्रॉब्लम फर्स्ट सेक्शन था, सेकंड में डिफरेंट एजुकेशन लेवल्स की बात की गई थी, थर्ड में इंप्लीमेंटेशन की बात की गई थी और चौथे में सप्लीमेंट पेपर्स की बात की गई थी।
उसके साथ इसने हमारी तीन कैटेगरीज दी थी। पहली थी इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन की बात हुई थी, दूसरा क्वालिटेटिव को इंपॉर्टेंस दी गई थी, उसके बाद एक्सपेंशन ऑफ अपॉर्चुनिटीज को बढ़ाने की बात की गई। उसके साथ एसयूपी का कंसेप्ट दिया था, that is socially useful productive work. Common school आया था ताकि जो पार्शियलिटी है उसको खत्म किया जा सके। नेबरहुड स्कूल की बात आई थी, एक से पांच क्लास के बच्चों का एक किलोमीटर में स्कूल होना चाहिए, पांच से आठ के बच्चों का तीन किलोमीटर में होना चाहिए और फ्री और कंपलसरी एजुकेशन होनी चाहिए छह से चौदह साल के बच्चों में। और ये कौन सा आर्टिकल था, 45 किसका, directive principle of state policy का। उसके साथ यहां पर आईईएस को एस्टेब्लिश किया गया था, that is Indian education service. उसके साथ साथ कोठारी कमीशन में three language formula, mother tongue को काफी ज्यादा प्रमोट किया गया था, बेस मनी थी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के लिए, दिव्यांग स्टूडेंट्स जो डिफरेंटली एबल स्टूडेंट होते हैं उनकी एजुकेशन को प्रमोट किया ताकि इक्वालिटी को लिया जा सके, न्यू यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करने की बात की गई और साथ में वैल्यू एजुकेशन को भी प्रमोट किया गया। चलिए शुरू करते हैं। सो बेसिकली <clears throat> ये जो सेशन है हमारा, अगर आप लोगों को याद हो तो हम Higher Education को पढ़ रहे थे लास्ट टाइम पे और हमने प्री इंडिपेंडेंस पूरा खत्म कर दिया है और उसके बाद हम पोस्ट पे आए थे, ठीक है, पोस्ट इंडिपेंडेंस पे आए थे और हम कहां तक पहुंचे थे, कोठारी कमीशन तक पहुंचे थे, ठीक है। तो आज थोड़ा सा कोठारी को रिवाइज करेंगे और कोठारी से लेके 2020 तक के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, उन सभी को हम कवर करने की यहां पर कोशिश करेंगे, ठीक है। उससे पहले कि मैंने आपको वीडियोस के लिंक भी दिए थे, आप उसको जरूर से एक बार जाके चेक कर लीजिए। उसके साथ साथ आप लोगों को पता है कि मेरे तीन कोर्सेज रनिंग है। आप लोगों को पता है कि exam है वो आपका अनाउंस हो चुका है 6 अक्टूबर से। तो एक तो ये है जिसमें हम पूरा पेपर वन करने वाले हैं थ्रू पीवाईक्यूज, उसके साथ ये पीपल और डेवलपमेंट का कोर्स है, उसके साथ ये हमारा पेपर टू का कोर्स है। तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो इस रेफरल कोड को यूज कर सकते हो, इससे आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा और जो दो महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन है वो भी आपको मिल जाएगा। और उसके साथ साथ पीवाईक्यू है वो ये प्लस स्टूडेंट्स के लिए है, ठीक है, आप इसको भी चेक कर सकते हो। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, देखिए 24, 25, 26, 27, 28, 30 और 31 marathon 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 marathon, मतलब इस पूरे महीने, इस पूरे महीने सिर्फ संडे को छोड़ के हर रोज शाम को 5 बजे इसी चैनल पे मैराथन क्लासेस चलने वाली हैं। मतलब मैं पूरे पेपर वन की देखोगे Higher Education, पीपल और environment, communication, ICT, logical reasoning, research aptitude और टीचिंग एप्टीट्यूड, ये सारी मैं मैराथन यहां पे करवाने वाला हूं। पहली बात ये, और दूसरा हर रोज शाम को 7 बजे से, आज से हमारी ये फ्री सीरीज शुरू हो रही है।
unacademy के फ्री प्लेटफॉर्म पे। इसको अनलॉक करने के लिए भी आप तलवीर लाइव कोड यूज कर सकते हो। तो मतलब हर रोज शाम को 5 बजे यहां पे पढ़ेंगे और 7 बजे स्पेशल क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। ये फ्री की क्लासेस हैं तो इनको मिस नहीं करना है, सब बच्चों ने आना है, ठीक है, क्योंकि यहां पर एग्जाम काफी नजदीक आ चुका है तो हम हर चीज को कवर करेंगे, ठीक है जी। स्पेशल भी शुरू हो गई हैं और यूट्यूब के सेशंस भी शुरू हो गए हैं। तो ये इस महीने का शेड्यूल है, अगले महीने में जो भी होगा जैसे भी होगा वो आप लोगों को बता दिया जाएगा, ठीक है जी। चलिए ओके, लेट्स स्टार्ट। बहुत दिनों के बाद बोर्ड यूज कर रहा हूं, थोड़ा सा सहयोग कीजिएगा। चलिए <clears throat> थोड़ा सा फ्लैशबैक में चलते हैं, थोड़ा सा प्लीज आप बातें सुन लीजिए, ठीक है। कॉपी पेन लेके बैठिए ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएं। देखिए, पहले हमने <clears throat> प्री इंडिपेंडेंस पढ़ा था। प्री इंडिपेंडेंस में आप लोगों को मैंने चार्टर एक्ट से शुरू करके जितने भी एबुट वुड आया, बीच में जितनी भी कमीशंस आए, उन सभी को हमने डिटेल में डिस्कस कर दिया। उन सभी को हमने काफी डिटेल में डिस्कस किया। प्री के बाद फिर हम पहुंचे थे पोस्ट पे, मतलब जब इंडिया आजाद हो गया था। क्या हो गया था? इंडिया है जब आजाद हो गया था, उसके बाद फिर इंडिया में क्या हुआ, कैसे you know Mudaliar commission आया, कैसे अलग-अलग राधा कृष्णन कमीशन आया, कैसे जो कमेटी बनाई गई थी इमोशनल इंटेलिजेंस पे, किस तरीके से कोठारी कमीशन आया था, वो सब, सब यहां पे डिस्कस किया। उसके बाद ये, ये तो हमने डिस्कस किया। हम कहां पे पहुंचे थे? हम कोठारी कमीशन पे थे, मतलब कोठारी डिस्कस कर दिया था, कोठारी कमीशन। अब ये जो कोठारी कमीशन था, ये समझ लीजिए, ये एक, इसने एजुकेशन सिस्टम में एक ड्रास्टिकल चेंज लिया, क्योंकि इससे पहले जो छोटे-छोटे कमीशन आए थे ना, वो थोड़ा बहुत बात कर रहे थे। वो क्या कर रहे थे? वो थोड़ा बहुत बात कर रहे थे कि एजुकेशन में ये होना चाहिए, एजुकेशन में वो होना चाहिए। बट जैसे ही कोठारी कमीशन आया ना, इसने कॉम्प्रिहेंसिव वे में एजुकेशन को कवर किया। कैसे कवर किया? कॉम्प्रिहेंसिव वे में कवर किया, मतलब ए से लेके, आप ये समझ लीजिए, ए से लेके जेड तक Higher Education के हर पॉइंट को इसने कवर किया। Higher Education के जितने भी पॉइंट्स थे इसने सबको कवर किया, चाहे वो 10+2+3 का सिस्टम हो, चाहे वो वैल्यू एजुकेशन की बात हो रही हो, चाहे वो you know productivity की बात हो, चाहे वो 6% जीडीपी की बात हो, चाहे वो एसयूपीडब्ल्यू की बात हो, चाहे वो नेबरहुड स्कूल की बात हो, चाहे वो एंड रिपोर्ट की बात हो, चाहे वो 5 देशों के लोगों को लेके आने की बात हो, बहुत सारी चीजें थी, ठीक है। मैं आपको सुजेस्ट करूंगा कि इसका जो पहले वाला पार्ट है, ठीक है, उसको जरूर से देखिएगा, और मैंने काफी डिटेल में ये आप लोगों को वहां पे करवाया था। मतलब इसने सब कुछ ही रिकमेंड कर दिया। ये एक ऐसी कमीशन आ गई जिसने सब कुछ ही रिकमेंड कर दिया, और इसने लैंग्वेज का फॉर्मूला भी दिया था। इसने क्या दिया था? इसने लैंग्वेज का फॉर्मूला भी दिया था, ठीक है। अब इससे आगे बढ़ते हैं। उसके बाद सबसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968, जब कोठारी कमीशन आया 1964 से 66 तक, उसके बाद सबसे पहले हमारे पास इंडिया की फर्स्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, क्या बोल सकते हो आप, फर्स्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। ये इंडिया की सबसे पहली एजुकेशन पॉलिसी थी। मतलब इस तरीके से इंडिया में अभी तक कोई पॉलिसी वगैरह नहीं आई थी, ठीक है, इंडिया में अभी तक कोई पॉलिसी वगैरह नहीं आई थी। तो ये एक, ये एक बहुत ही हिस्टोरिकल स्टेप था। It was a historical step, क्योंकि उस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो ये काफी कॉम्प्रिहेंसिव थी। उस टाइम के हिसाब से देखा जाए तो ये काफी कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी थी। और उस टाइम पे हमारे पीएम कौन थे? पीएम इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी मतलब उन्होंने इस पॉलिसी के बारे में बात की थी, जो दोनों हमारे सदन होते हैं, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा, वहां पर इसको इंप्लीमेंटेशन करने की बात की गई थी। महात्मा गांधी नहीं थे, इंदिरा गांधी थे, ठीक है, उन्होंने इसके बारे में बात की थी। और ये इसका जो बेस था, मतलब किसके बेस पे थी ये? This was based on Kothari commission. Kothari commission, ठीक है जी, कोठारी कमीशन था, उसको बेस बना के ये एजुकेशन पॉलिसी है वो क्या की गई थी, इंप्लीमेंट की गई थी। उसको बेस बना के इस एजुकेशन पॉलिसी को हमने क्या किया था, वही इंप्लीमेंटेड, हमने इसको इंप्लीमेंट किया था, ठीक है जी, यहां तक क्लियर है। इसने बोला कि नेशनल प्रोग्रेस हो, इसने किसकी बात की? नेशनल प्रोग्रेस की बात की, sense of common citizenship, common citizenship की बात की और वैल्यू एजुकेशन की बात की। ठीक है जी, ये इसके कुछ एस्पेक्ट्स थे जिसके बारे में बात की गई, ये कुछ इसके बेसिक एस्पेक्ट्स थे। उसके साथ इसने बोला कि जो साइंस है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, that is need of our, कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है वो आज के टाइम की जरूरत है, इसको हमें इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। क्लियर है? और उसके साथ साथ यहां पर यह भी बोला गया था, एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो क्या है? Education and close relation between education and life of people. इसके बारे में बात किया गया कि जो लोग हैं उनकी जिंदगी और एजुकेशन को क्या किया जाए, आपस में ऐड किया जाए और साथ में कल्टीवेशन ऑफ मॉरल वैल्यूज। तो ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। ठीक है, आज एक नए तरीके से मैं फ्लो चार्ट की फॉर्म में पढ़ाने की कोशिश करूंगा, तो जो टॉपिक है वो हमेशा सेंटर में रहेगा। ठीक है जी, ठीक है जी। तो ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वो बनाई गई थी। क्लियर है? तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट्स थे जो आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968 में है। ठीक है, याद रखिए कि सबसे पहली एजुकेशन पॉलिसी थी वो इंडिया में ये बनाई गई थी, सबसे पहली एजुकेशन पॉलिसी है वो इंडिया में ही आई थी।
ठीक है जी, चलिए उसके बाद आता है कंकरेंट लिस्ट, या ये ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंकरेंट लिस्ट 1976। इसके बारे में किसे पता है कमेंट्स में बताइए, जिसको पता है प्लीज इसके बारे में कमेंट्स में बताइए, ठीक है। उसके बाद मैं पॉइंट नोट डाउन करूंगा, पहले आप इसको बताइए कि ये क्या थी, जल्दी। मेन पॉइंट क्या था? 47th अमेंडमेंट, 25 नंबर एंट्री, यस। तो देखिए इससे पहले एजुकेशन के बारे में क्या था कि भाई हम इसको फेडरल सिस्टम के अंडर कवर नहीं करते हैं। मतलब कंकरेंट लिस्ट का मतलब, देखो कंकरेंट का मतलब क्या है कि इंडिया में एक फेडरल सिस्टम है, फेडरल सेटअप है। फेडरल सेटअप का मतलब क्या हुआ कि जो एजुकेशन है that is the responsibility of both. Responsibility किसकी? बोथ, किसकी? स्टेट की भी और सेंटर की भी। स्टेट और सेंटर दोनों की जिम्मेवारी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टेट उसके लिए जिम्मेवार रहेगा या फिर सेंटर उसके लिए जिम्मेवार रहेगा, ठीक है जी। इससे पहले क्या होता था कि जो सेंटर होता था ना, मतलब इससे पहले सेंटर को सिर्फ स्टैंडर्ड्स मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। मतलब इससे अगर आप पहले की बात करोगे, बिफोर, मैं यहां पे ऐसे लिख देता हूं, बिफोर 1976, तो जो सेंटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती ना एज सच एजुकेशन के लिए डायरेक्ट नहीं होती थी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती थी, सिर्फ ये होती थी कि भाई जो एजुकेशन के लिए स्टैंडर्ड्स हैं उसको कैसे मेंटेन किया जाए, how we can maintain the standards of education, education के लिए स्टैंडर्ड्स को कैसे मेंटेन किया जाए, ये मेन रोल होता था किसका, सेंटर का। और बाकी जो एजुकेशन की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी वो किसकी होती थी, वो स्टेट की होती थी। दैट लाई विद स्टेट, वो पूरा स्टेट के साथ रिलेट करता था। बट 1976 में एंट्री नंबर कितना था? देखिए ये इंपॉर्टेंट है, एंट्री नंबर 25, एंट्री नंबर 25, अमेंडमेंट कौन सी थी? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, बयालीसवीं अमेंडमेंट हुई थी जहां पर बहुत सारी चीजों को चेंज किया गया था। 1976 में बहुत सारी चीजों को क्या किया गया था? चेंज किया गया था। तो उस टाइम पे फोर्टी सेकेंड ऑफ अमेंडमेंट थी और एंट्री नंबर कितना था? 25। इसके अकॉर्डिंग क्या बोला गया था कि भाई, हाँ आई थिंक शेड्यूल सेवंथ है, ठीक है, इसको एक बार क्रॉस चेक कर लेना, सेवंथ शेड्यूल ही था आई थिंक, ठीक है, ये मैं थोड़ा कंफर्म नहीं हूं इस चीज के बारे में, प्लीज इसको एक बार चेक कर लेना, ठीक है, इसको एक बार गूगल कर लेना, आई थिंक सेवंथ शेड्यूल ही था। क्यों? क्योंकि ये जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट थी ना, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन का भी नाम दिया गया था, ठीक है, इस, इस बार मिनी कॉन्स्टिट्यूशन मतलब इतनी बड़े लेवल पे अमेंडमेंट्स पहले नहीं हुई थी जो कि इस फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में हो गई थी। इस वजह से यह बोला गया था कि सेवन शेड्यूल के हिसाब से एंट्री नंबर क्या बोला गया था कि जो एजुकेशन है इज रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी? स्टेट प्लस सेंटर। तो इसने ये फेडरल सिस्टम फिक्स कर दिया था। क्लियर है जी? तो ये पॉइंट क्लियर हुआ। तो ये कुछ इसके बेसिक पॉइंट हैं जो आप लोगों ने याद करने हैं, ठीक है, you have to remember it. Clear है? याद हो गया? अगर याद हो गया तो एक बार थम्स अप दीजिए फटाफट से। अगर क्लियर है तो एक बार फटाफट से थम्स अप दीजिए। लेट मी सी कितने, अरे 1100 बच्चे हो क्लास में और 890 लाइक। पेपर आ गया अब तो, अब क्यों श्राप लेना है तुम लोगों ने, भगवान देख रहा है तुम्हें।
देखो मैंने पहले बताया पेपर में एक डेढ़ महीना रह गया, तो इस टाइम पे भगवान के साथ बना के रखो, ठीक है, इस टाइम भगवान के साथ बना के रखो, ऐसा ना हो कि एंड टाइम पे आके भगवान आपको धोखा दे जाए, ठीक है जी। चलिए, तो ये उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास पॉलिसी आई that is N E P 1986। Next जो हमारे पास नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई वो आई 1986 की पॉलिसी। 1986 की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, मतलब ये सेकंड पॉलिसी थी और वो पहले वाली पॉलिसी थी। अब इसके बारे में 1985 में गवर्नमेंट ने एजुकेशन सिस्टम को रिव्यू किया और एक ड्राफ्ट बनाया। उस ड्राफ्ट का नाम नोट कर लीजिए, that is challenge of education, challenge of education a policy prospective. ठीक है, कई बार ये रिपोर्ट्स के नाम वगैरह भी आपसे पूछ लिए जाते हैं, कभी-कभी इन रिपोर्ट्स के नाम वगैरह भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। ठीक है जी, कई बार रिपोर्ट्स के नाम वगैरह आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो इस वजह से ये नाम आप लोगों ने याद रखना। पॉइंट क्लियर है। उसके बाद इसको क्या हुआ, इसका जो मेन एम था वो क्या था, prepare India for twenty first century. क्योंकि देखो आप लोगों को पता है कि बहुत तेजी से टेक्नोलॉजी चेंज हो रही थी, कंप्यूटर्स हैं, ईमेल आ गया था, इंटरनेट का ओरिजिन हो गया था, साइंस की जरूरत पड़ गई थी, you know, बहुत सारी चीजें उस टाइम पे हो रही थी। और हमारा जो एजुकेशन सिस्टम था वो अभी भी वही घिसी पिटी किताबों वाला था, वैल्यू एजुकेशन के बारे में या और प्रोस्पेक्टिव के बारे में कुछ किया नहीं जाता था, फिर भी काफी सारा डिस्क्रिमिनेशन था उस पॉइंट पे। तो ये जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, इन्होंने ये एजेंडा दिया कि हम इंडिया को प्रिपेयर करेंगे किसके लिए, 21वीं शताब्दी के लिए, मतलब जो आने वाली है 2000 से शुरू होगी, उस पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या करेंगे, हम आगे बढ़ेंगे।
अब इसके दौरान ये जो इंप्लीमेंटेशन का फंडा आ गया था ten plus two plus three, है ना, मतलब यहां से इंप्लीमेंट होना शुरू हुआ था, कोठारी के द्वारा दिया गया था और इसमें बोला गया था कि भाई ten plus two plus three का जो सिस्टम है उसको क्या कर देंगे हम, इंप्लीमेंट कर देंगे। देखो जिन बच्चों को साफ नजर नहीं आ रहा प्लीज वो वीडियो का रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, वो वीडियो का रेजोल्यूशन है वो बढ़ा लीजिए। अब इसके अंदर ये जो दस था ना, ये जो टेन था, मतलब पहली से लेके दसवीं तक की जो एजुकेशन पॉलिसी थी उसको इसने पांच तीन और दो, पांच तीन और दो के बीच में डिवाइड कर दिया। क्या कर दिया? पांच तीन और दो के बीच में डिवाइड कर दिया। पहले पांच साल क्या होगा, इसको बोल दिया कि भाई ये प्राइमरी है। मैंने कहा ठीक है भाई, हम भी पढ़ के आए हैं, ऐसी कौन सी बात है। पहले पांच साल प्राइमरी, अगले तीन साल अपर प्राइमरी। मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है भाई, मान लेते हैं तेरी बात, अगर तू अपर प्राइमरी बोल रहा है। मैंने कहा अच्छा, और दो साल Higher Education, higher school, higher school. तो इसने जो टेन प्लस टू का सिस्टम था वो तो इंप्लीमेंट टेन प्लस टू प्लस मतलब दसवीं फिर बारहवीं फिर बीए या ग्रेजुएशन, वो तो इंप्लीमेंट किया ही किया। इसने क्या कर दिया, इसने प्राइमरी, अपर प्राइमरी या जिसको सेकेंडरी का नाम भी दे दिया, ठीक है, सेकेंडरी भी बोल देते थे, और फिर आया हायर स्कूल, ठीक है। इसके तीन पार्ट्स में इसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, ठीक है जी। ये टोटल तीन पार्ट्स में इसने एजुकेशन को डिवाइड कर दिया। अच्छा, यहां पर दो तीन पॉइंट हैं। एक तो जो फिजिकल एजुकेशन है वो फिजिकल एजुकेशन आया, साथ में योगा आया, और delinking, delinking degree from job, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां से पेपर में क्वेश्चन भी पूछा गया था, इसमें पेपर में क्वेश्चन भी पूछा गया था।
पहले इतना लिख लो, उसके बाद मैं आगे बताता हूं आप लोगों को। पहले ये लिखो। अब इसमें फिजिकल एजुकेशन, योगा और डीलिंकिंग डिग्री के बारे में तो बात की गई थी। अब ये जो पॉलिसी थी ना, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी थी, इसमें टोटल देयर वर 24 चैप्टर्स। कितने चैप्टर्स थे? 24 चैप्टर्स। स्टक हो गया क्या? नहीं नहीं चल रहा। 24 चैप्टर्स थे। तो 24 चैप्टर्स का मतलब क्या हुआ कि भाई किसी किताब में अगर 24 चैप्टर हैं तो आप खुद समझ सकते हो कि एक चैप्टर में कितनी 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 बातें बता रखी होंगी। अब डीलिंकिंग का बताता हूं बच्चे, रुक जाओ। पहले जो मैं बता रहा हूं पहले उसको सुनो, ठीक है? पहले जो मैं बता रहा हूं उसको सुनो, उसके बाद आगे बात करते हैं। ये आप लोगों ने याद रखना है कि इस एजुकेशन पॉलिसी में टोटल 24 चैप्टर्स थे। पहले आप इसको नोट कर लीजिए, इसके बाद आगे बढ़ाता हूं। ठीक है जी, ये कर लिया। उसके बाद एनईपी की एक खासियत है जो आप लोगों को पेपर में बहुत काम आएगी। एनईपी की एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोगों ने याद रखना है वो क्या है कि इसमें 24 चैप्टर है, ठीक है, ये आप लोगों को पता है 24 चैप्टर्स हैं। 24 चैप्टर्स होने का मतलब this is the most comprehensive. Most comprehensive का मतलब क्या हुआ कि इसने किसी भी पॉइंट को छोड़ा नहीं, किसी भी पॉइंट को छोड़ा नहीं। तो मैंने आपको पहले भी इस चीज के बारे में बताया था कि अगर आपको ऑप्शन दे रखा हो 1 2 3 4 और पूछा हो कि ये पर्टिकुलर पॉइंट कहां पे आया था, अगर तो आपको याद है कि अच्छा ये कोठारी ने दिया था, ये किसने दिया था, अगर पता है तो लगा देना। अगर आपको कुछ भी पता नहीं चल रहा ना, आपको पूछ लिया S C S T distance, कुछ भी कुछ नहीं करना, 9086 पे टिक लगा के आ जाना। 99% चांस है कि आपका क्वेश्चन सही होगा। क्यों? क्योंकि इसके 24 चैप्टर में कुछ है ही नहीं जो इसने छोड़ा था।
मतलब 24 चैप्टर आ गए और इसने कुछ छोड़ा ही नहीं कि जिसको हम बोले कि भाई ये बात नहीं बन रही। इसने हर चीज को कवर किया था। तो अगर कुछ भी समझ ना आए तो अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो 80 90 पूरे 100 बोल के नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 पे क्लिक कर दियो, 1986 पे क्लिक कर दियो। अब मैं आपको यहां पे बताता हूं कि यहां पर क्या-क्या बात की गई थी, क्यों ये कॉम्प्रिहेंसिव है। देखो, डिस्टेंस एजुकेशन इग्नू के बारे में यहां पे बात की, डिस्टेंस एजुकेशन की बात की गई। दूसरा वोकेशनल एजुकेशन की बात की गई, एजुकेशन। फिर आया फिजिकल एजुकेशन, फिर आया no discrimination, operation black board भी यहीं पे आया था, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड भी यहीं पे आया था। उसके बाद मेंटली और फिजिकली चैलेंज जो स्टूडेंट थे, mentally and physically challenge students की एजुकेशन। उसके बाद नेक्स्ट और भी है non formal education, non formal education की बात की गई, ओपन यूनिवर्सिटीज की बात की गई, ओपन यूनिवर्सिटीज की बात की गई, rural university, early childhood, rural universities की बात की गई, अर्ली चाइल्डहुड केयर की बात की गई, केयर की बात की गई, एससी, एसटी, ओबीसी एजुकेशन के बारे में बात की है। मतलब अगर मैं इस एजुकेशन पॉलिसी को पूरा पढ़ाऊंगा तो दो घंटे में यह पूरी की पूरी पॉलिसी खत्म होगी। वुमेन एजुकेशन की बात की गई, वुमेन एम्पावरमेंट की बात की गई, वुमन इंपावरमेंट की बात की। मतलब इसने कोई भी ऐसी चीज छोड़ी नहीं है जिसके बारे में इसने बोला हो कि नहीं यार ये कुछ बात नहीं है। तो इसने हर पॉइंट को, हर एस्पेक्ट को क्या कर दिया, कवर कर दिया। It cover each and everything, scientific education हो, कुछ भी हो। चलो साइंटिफिक भी लिख देता हूं, ठीक है। साइंटिफिक की तो भाई शुरुआत ही यहां से हुई थी। इंडिया को इंडिया को 21वीं शताब्दी के लिए तैयार करना था तो वो साइंस की हेल्प से ही होगा, वो पत्थर रगड़ के नहीं होगा, आप लोगों को भी पता है। तो इसका जो बेस था वो था ही साइंस, इसका जो बेस था वो था ही साइंस, वो है ही टेक्नोलॉजी था। तो एज सच फिर अलग से लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है जी। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। आप इसको बोल सकते हो कि ये थी सर्वगुण संपन्न। कितने मतलब इसके 180 गुण हैं वो मिल रहे थे। हाँ बोलोगे सर 180 तो होते नहीं है, होते तो 36 भी नहीं है, होते तो 72 भी नहीं है। हमारे लिए 180 गुण मिल रहे थे जो 24 चैप्टर के अंदर थे। बात खत्म करो बस, ठीक है। चलिए अब देखिए इसके बाद ना कुछ और इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोगों ने लिखने। मैं एनईपी को ही कंटिन्यू कर रहा हूं, ठीक है, एनईपी 1986। अब उस टाइम पे इंडिया के एजुकेशन सिस्टम में पता नहीं क्या चल रहा था, इसको रिव्यू करने के लिए, मतलब इसको रिव्यू करने के लिए 1989 में एक कमेटी सेटअप की गई। 1989 में एक कमेटी सेटअप की गई। उस कमेटी का नाम क्या था? आचार्य रामामूर्ति। आचार्य Acharya Ramamurti committee. Acharya Ramamurti committee थी जिसके अंदर इसको रिव्यू करने की बात की गई थी, जिसमें बोला गया था कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है उसको रिव्यू किया जाएगा। और इसने आचार्य रामामूर्ति ने 1990 में फिर एक रिपोर्ट दी। 1990 में एक रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट का नाम क्या था? Towards an enlightened, towards an enlightened and human society. देखो रिपोर्ट्स के सारे नाम आप लोगों ने याद रखने हैं, चाहे वो कोठारी से रिलेटेड हो, चाहे वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में आ रही हो, ये आप लोगों ने सारे के सारे नाम याद रखने। क्लियर है? अब ये जो कमेटी थी ना, इसने कुछ रिकमेंड किया था। इस कमेटी ने क्या किया था? कुछ रिकमेंड किया था। रिकमेंड क्या किया था? वही जो पहले वाले पॉइंट्स थे उन्हीं को क्या किया था, एक तरीके से रिकमेंड किया था। रिकमेंड क्या किया था? इसने बोला था कि एक तो एडिक्वेट फंड होने जरूरी है, क्योंकि पैसा नहीं होगा तो डेवलपमेंट नहीं होगी, पैसा नहीं होगा तो डेवलपमेंट नहीं होगी, सबसे पहले तो ये। और इसने बोला कि कंक्रीट प्रोग्राम बनाए जाएं। क्या किया जाए? कंक्रीट प्रोग्राम बनाए जाएं। किसके लिए? एससी, एसटी, ट्राइब्स, वुमेन, इनकी एजुकेशन के लिए कुछ कंक्रीट स्टैंडर्ड्स होने चाहिए ताकि ये लोग भी एजुकेशन ले पाएं, जो किसी वजह से एजुकेशन नहीं ले पाते हैं वो भी आगे बढ़ पाएं। तो कुछ कंक्रीट प्रोग्राम्स की बात की गई। क्लियर?
और यही जो कमेटी थी, यही जो कमेटी आचार्य रामामूर्ति कमेटी थी, वो बेस बनी। इसके बाद किसके लिए बेस बनी? POA, programme of action 1992। अब चाहे पीओए लिखा हो, चाहे 1992 लिखा हो, 1986 लिखा हो, मतलब ये तकरीबन एक जैसे ही है, ठीक है, बस नाम अलग अलग है, बाकी बातें घूम फिर के वही आ रही। Programme of action, programme of action. और इसी दौरान 1992 में ही एक और कमेटी सेटअप की गई थी। रामामूर्ति कमेटी की रिकमेंडेशन को कंसीडर करने से पहले रिवाइज किसने किया था? जनार्दन रेड्डी कमेटी। मतलब पहले नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के लिए कमेटी बनाई गई, फिर उस कमेटी के लिए कमेटी बनाई गई, फिर उस कमेटी के लिए कमेटी बनाई गई। अरे भाई एक पे भरोसा नहीं है क्या? कभी ये कमेटी कभी वो कमेटी, हमारा ही सिलेबस बढ़ाना है क्या? एक बना लो ना, उसी पे भरोसा कर लो अच्छे तरीके से। लेकिन नहीं, इनको तो कमेटी पे कमेटी बनानी है, क्योंकि भरोसा ही नहीं हो रहा इनको कि हाँ भाई कुछ अच्छा कर लेंगे। चलो कोई बात नहीं। उसके बाद गनानम कमेटी 1993 में, 1993 में एक और कमेटी आई, गनानम कमेटी। अब ये जो गनानम कमेटी थी, इसका मेन क्या था? एकेडमिक एक्सीलेंस के बारे में बात की। इसने किसके बारे में बात की? एक तो एकेडमिक एक्सीलेंस के बारे में बात की, और जो अनचेक्ड ग्रोथ थी ना, Unchecked growth of deemed university, उसके लिए इसको बोला गया कि भाई तुम कुछ करो कि जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं उनकी जो अनचेक्ड ग्रोथ है ना उस पर थोड़ा सा काम किया जाए। इसी दौरान उन्नीस सौ अंठानवे में जब हमारे प्राइम मिनिस्टर होते थे कौन? अटल बिहारी वाजपेयी, उन्होंने उन्नीस सौ अंठानवे में एक विद्या वाहिनी नेटवर्क सेटअप किया। विद्या वाहिनी नेटवर्क सेटअप किया ताकि यूनिवर्सिटी लिंक करने के लिए, क्या करने के लिए? ताकि लिंक किया जा सके। किस किस को? यूनिवर्सिटीज को, यूजीसी और तीसरा क्या था? सीएसआईआर। इनको लिंक करने की बात की गई थी। विद्या वाहिनी नेटवर्क है उसको स्टैब्लिश किया गया था। यूनिवर्सिटीज को, सीएसआईआर को, यूजीसी को, इनको सेटअप करने की बात की गई थी। और इसी दौरान जो मार्क्स वाला सिस्टम होता था ना, marks got replaced with grades. Grade आने का कोई ज्यादा फायदा नहीं हुआ, बस थोड़ी बेइज्जती कम महसूस होती है ना, अदरवाइज कुछ ज्यादा फर्क पड़ा नहीं है ना। थोड़ी ज्यादा होती थी, ग्रेड्स में थोड़ा कम होती है। ए बी सी तक तो चले जाते हैं, सी तक तो बोल ही लेते हैं कि हाँ यार सी ग्रेड भी आ गया तो चलो कोई दिक्कत नहीं है। नंबर अगर तीस पैंतीस आया तो बेइज्जती थोड़ी ज्यादा होती थी, अदरवाइज कोई ज्यादा फर्क पड़ा नहीं है। सिर्फ बेइज्जती का जो लेवल है उसको डाउन करने की बात की गई है, अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि ग्रेड से कोई ज्यादा खास फर्क पड़ा है, कि ग्रेड से कुछ खास फर्क आप लोगों को पड़ा है। हाँ, बस उसको रिप्लेस कर दिया, समझ रहे हो ना, रिप्लेस कर दिया। जैसे किसी को जब जॉब से निकालना होता है ना, किसी को फायर करना होता है तो फायर नहीं बोलते, यू आर फायर नहीं बोला जाता, बोल देते हैं आपको ना अर्ली रिटायरमेंट दे दी।
आपको ना अर्ली रिटायरमेंट दे दी, ताकि बंदे को महसूस ही ना हो कि उसकी बेइज्जती हो रही है। बंदा लगे अच्छा यार ये अलग ऑर्गेनाइजेशन है, मैंने तो दो साल काम किया, दो साल के बाद ही रिटायर कर दिया। अरे फौज की नौकरी भी चौदह साल की होती है, ये तो दो साल के बाद ही मेरे को रिटायर कर दिया। तो बस कहने का तरीका बदल गया, भावनाएं वही हैं, समझ रहे हो ना। भावनाओं में कोई ज्यादा फर्क नजर नहीं आया, बस हाँ ये हो गया कि बस बोल दिया कि भाई निकल ले, इज्जत के साथ निकाल दिया, है ना। चलिए उसके बाद सैम, इसका नाम बड़ा अजीब था, पिट्रोडा कमेटी सेटअप की गई। सैम पिट्रोदा कमेटी को सेटअप किया गया। कब सेटअप की गई थी? इसको नेशनल नॉलेज कमीशन भी बोला जाता है, ठीक है, national knowledge commission, national knowledge commission 2005, ठीक है। कहीं कहीं पे आपको 2007 देखने को मिलेगा, वो गलत है, 2005 के बारे में आप लोगों ने याद रखना, 2005। और ये मैं बता रहा हूं आप लोगों को, ये एनटीए को इस क्वेश्चन से इतना प्यार है ना, पता नहीं मतलब इसका रीजन तो मुझे नहीं पता, बट ना इसको नेशनल नॉलेज नेटवर्क कब आया था, इसको क्या बोलते हैं, इसकी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, मतलब अलग से तरीके से क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं, फुल फॉर्म बहुत ज्यादा पूछ लेते हैं। अब इसने क्या बोला था कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज को आने दो, फॉरेन यूनिवर्सिटीज को आने दो, आने दो। जैसे पहले बहुत रश लगा रखा है ना कि बहुत सारी फॉरेन यूनिवर्सिटीज हैं वो आके इंडिया में अपने कैंपस सेटअप करने चाहती हैं, तो वैसे इनको कुछ नहीं है कि यार जो अपनी यूनिवर्सिटीज हैं उस पर काम किया जाए, नहीं बोला कि फॉरेन की यूनिवर्सिटीज को आने दो, है ना। जैसे होता है ना बस में बहुत भीड़ हो, एकदम से बस भरी हो, लड़के ही लड़के खड़े हो, कोई लड़का चढ़ने लगेगा ना तो बोलेगा चल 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 चल, बिल्कुल ही जगह नहीं है, बिल्कुल ही जगह नहीं। और वहीं पे कोई लड़की होगी, मैं बोला दस लोगों जितनी सीट बना देते हैं। तो वही होता ना, अपनी चीजों पे भरोसा ना करके फॉरेन सिस्टम पे भरोसा करने की बात की जा रही, जोक्स अपार्ट। तो इन्होंने बोला कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज को लेके आओ, क्यों? क्योंकि अगर फॉरेन यूनिवर्सिटीज हैं उनको इनवाइट किया जाएगा, अगर वो इंडिया में आएंगी तो <clears throat> जो इंडिया का एजुकेशन सिस्टम है वो ग्लोबल लेवल पे पहुंच जाएगा। वो क्या हो जाएगा? वो ग्लोबल लेवल पे पहुंच जाएगा। पहली बात तो ये की गई। और दूसरा इसने बोला कि reduce the burden, reduce the burden किसका? एफिलेटिंग यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस का। मतलब एक यूनिवर्सिटीज के अंदर जो एफिलेटेड कॉलेजेस है ना उसको थोड़ा कम किया जाए, उसके बर्डन को क्या किया जाए? कम किया जाए, उसको कम किया जाए। और इसने एक और जोक सुनाया, जैसे वो बाप था ना, बेटे को बोला बेटे इस बार पेपर में ना सौ में से सौ नंबर आने चाहिए। बेटा बोला सौ? पप्पा जी सौ में से डेढ़ सौ आएंगे। तो पिताजी बोले वाह मजाक कर रहे हैं अपने बाप से। तो लड़का बोला शुरू किसने किया था? तो इसी तरीके से ना इन्होंने एक छोटा सा मजाक सा कर दिया कि 2015 तक कितनी यूनिवर्सिटीज को सेटअप करो? पंद्रह सौ। कितनी यूनिवर्सिटीज को सेटअप कर दो? पंद्रह सौ यूनिवर्सिटीज को सेटअप कर दो जो कि नहीं है। बहुत सिंपल सी बात है। मतलब पंद्रह सौ यूनिवर्सिटीज तो कहां पे सेटअप करनी है? हर चार महीने के बाद यूजीसी की एक लिस्ट आती है। सर जी 24 फेक यूनिवर्सिटी की लिस्ट आ गई, कभी 28 फेक यूनिवर्सिटीज की लिस्ट आ गई। मतलब जो है उन पे काम करने की कोई जरूरत महसूस नहीं हो रही, वो उन पे कोई चेक नहीं है, वो फेक यूनिवर्सिटीज बना रखी हैं, उन पे कोई किसी तरीके का चेक नहीं है। नहीं बना दो जी, 1500 यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी है भाई, बिल्डिंग थोड़ी है, यूनिवर्सिटी है, प्रॉपर सेटअप होना चाहिए, है ना। अगर ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग यूनिवर्सिटीज है उन्हीं पे काम किया जाए तो वो बहुत अच्छा कर सकती हैं, they can do a lot, ठीक है। चाहे वो एनआईआरएफ की रैंकिंग हो, चाहे वो वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज की रैंकिंग हो, चाहे कोई भी इंटरनेशनल रैंकिंग हो, वहां पे अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
है ना। उसके बाद एक 1993 और एक 2009, एक ही बंदे के नाम पे दो कमेटी सेटअप की गई थी। कौन बताएगा? Let me know in your comments, कौन बताएगा? यस, यशपाल कमेटी की बात की गई थी। एक तो ये यशपाल कमेटी 1993 में सेटअप की गई थी और एक 2009 में भी सेम यशपाल कमेटी को ही सेटअप किया गया था। जो 1993 वाली थी वो स्कूल एजुकेशन के साथ रिलेट करती थी, स्कूल एजुकेशन के साथ रिलेट करती थी। और इसका एक थीम था, थीम क्या था बेटे? Learning without burden. Learning without burden, ये कई बार पेपर में पूछ लेते हैं। लर्निंग विदाउट बर्डन की यहां पे बात की गई थी। और फिर जो ये वाली थी, ये कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो कि that was related with higher education. ये जो नाइनटी, अ, 2019 वाली, अ, नौ, नाइन वाली थी, ये Higher Education के साथ रिलेट थी, जहां पर एक सुपर रेगुलेटरी बॉडी को सेटअप करने की बात की गई थी। सुपर रेगुलेटरी बॉडी के बारे में बात की गई थी। 7 members committee, commission for higher education and research, CHER। क्या था? Commission for, for higher education and research, CHER।
क्या बोले थे कि भाई रिप्लेस कर दो, रिफॉर्म्स की बात की गई थी, रिप्लेस कर दी, मतलब एआईसीटी ये वाली है। क्या बोले थे, एक तो पहले बोले कि डीम्ड यूनिवर्सिटीज को खत्म कर दो। क्या बोले, डीम्ड यूनिवर्सिटी को खत्म, मतलब इन्होंने एक सिंपल सा फंडा दिया। ये बोले कि देखो अगर तो यूनिवर्सिटी अच्छी है तो उसको पूरा यूनिवर्सिटी बना दो, क्या डीम डीम्ड लगा रखा है, और अगर वो अच्छी नहीं है तो उसे खत्म करो। मतलब या तो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, यह बीच का सिस्टम नहीं चाहिए। ये जो बीच का सिस्टम है ना कि डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है, ये नहीं चाहिए भाई, ये नहीं चाहिए। या तो उसे पूरा बना दो या उसको स्क्रैप कर दो, या तो उसको पूरा बना दो या उसको स्क्रैप कर दो। बात तो सही की यार इन्होंने। और एक और, कितने टू टीयर सिस्टम की यहां पे बात की गई, टू टीयर सिस्टम के बारे में भी यहां पे बात की गई। ये बोलता है बीच में मत लटकाओ, या तो लेके आओ या ना लेके आओ। चलिए, अब जो यशपाल कमेटी थी इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जा सकते हैं। कौन कौन से पॉइंट्स थे कि सारी यूनिवर्सिटीज रिसर्च होनी चाहिए, हर यूनिवर्सिटी में रिसर्च है उसको कंपलसरी कर दो, मतलब there should be no university where there is no research, कि भाई हर यूनिवर्सिटी में रिसर्च होना जरूरी है। और दूसरी रिकमेंडेशन डीम्ड के लिए दी, या तो 100% यूनिवर्सिटी बना दो या फिर स्क्रैप कर दो। मैंने कहा बोला ठीक है भाई, अगर तू ऐसा बोल रहा है तो, या तो बोला कि पूरा यूनिवर्सिटी बना दो या उसको स्क्रैप कर दो। उसके बाद क्या बोला कि वन सुपर बॉडी होनी चाहिए, सुपर रेगुलेटरी बॉडी, मतलब जिसमें सारी छोटी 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 बॉडीज को खत्म कर देंगे।
एक सुपर बॉडी होनी चाहिए जो सारी बॉडीज को क्या कर देगी, रिप्लेस कर देगी। Yes, no discrimination in funding, ऐसा नहीं है कि स्टेट के लिए अलग, नो डिस्क्रिमिनेशन इन फंडिंग। ये क्या बोलता है कि भाई फंडिंग में किसी तरीके की कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। एजुकेशन के लिए ज्यादा से ज्यादा स्कॉलरशिप दो ताकि एजुकेशन अफोर्डेबल हो सके, ज्यादा से ज्यादा स्कॉलरशिप दी जाए जिसके बेसिस पे एजुकेशन क्या हो जाएगी, अफोर्डेबल हो जाएगी। ठीक है जी, और तो इसने कुछ खास बताया नहीं। हाँ, सैट जी, सैट वगैरह के जो एंट्रेंस एग्जाम है उसके बारे में भी इसने बात की थी, और इससे कुछ खास नहीं पूछा जाता। ये सारे पॉइंट आप लोगों ने याद रखने। कुछ एंट-, जो एंट्रेंस एग्जाम वगैरह होते हैं उसकी बात की गई थी। ठीक है जी, ये कुछ इसकी बेसिक सी रिकमेंडेशन थी, ये इसकी कुछ बेसिक सी रिकमेंडेशन थी, है ना। बोला ख्याल नहीं आया, वो एक चोर था ना, वो चोरी करते पकड़ा गया बेचारा। अब उसको जज के सामने ले गए, जज ने उसे देखा, बोला तूने एक ही घर में पांच बार चोरी की? तो बोला हाँ सर, मैं इनका फैमिली चोर हूं। तो जज खुद परेशान हो गया, भाई फैमिली डॉक्टर तो सुना था, तू इनका फैमिली चोर है। बोला अच्छा। बोला तुमने फिर एक दुकान में भी चोरी की? बोला हाँ जी सर की है। बोला जब दुकान में चोरी की तो तेरे को बिल्कुल ख्याल नहीं आया तेरी पत्नी का, तेरे बच्चों का? बोला सर आया ना, इसी वजह से तो बच्चों के लिए खिलौने चोरी किए, पत्नी के लिए साड़ी चोरी की, उन्हीं के ख्याल के चक्कर में तो पकड़ा गया। चलिए, तो यशपाल कमेटी 2019, यशपाल कमेटी 1993, ये दोनों आप लोगों ने याद रखनी है, ये दोनों आप लोगों ने याद रखनी है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है जी, चलिए बस थोड़ा सा रह गया। अच्छा एक और बात बताता हूं, इस महीने तो नहीं, नेक्स्ट मंथ जो आपकी एनईपी 2020 है प्लस जो उसको वन ईयर हुआ, ठीक है, इस पे हम दो घंटे की या डेढ़ घंटे की एक पूरी क्लास लेंगे जिसमें पूरा एनईपी 2020 है उसको डिस्कस करूंगा। और अभी रिसेंटली पिछले महीने जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को एक साल कंप्लीट हुआ है तो गवर्नमेंट ने उससे रिलेटेड काफी सारे इनिशिएटिव और लिए हैं, ठीक है, उसको एक क्लास में कवर करूंगा, ठीक है, उसमें सारे पॉइंट्स को कवर करूंगा, यह काफी जरूरी है। उसके बाद आती है शर्मा कमेटी। कौन सी कमेटी आती है? शर्मा कमेटी। शर्मा कमेटी है प्रोफेसर एम एम शर्मा, नाम क्या था बंदे का? Professor M M Sharma. Sharma ji ने क्या बोला? शर्मा जी ने बोला कि एक तो आईआईएसईआर को स्टैब्लिश करो, आईआईएसईआर, इसकी फुल फॉर्म पेपर में पूछी जा सकती है, that is Indian Institute of Science Education and Research, Indian Institute of Science Education and Research, IISER को एस्टेब्लिश करने की इन्होंने बात की, पहली बात। और दूसरा इन्होंने बोला कि expansion of technical education, technical education को क्या करना है? एक्सपैंड करना है। और साथ में इसने यह बोला कि हर साल हर साल 500 करोड़ रुपए किस पे खर्चे जाएंगे? रिसर्च। हर साल 500 रुपए रिसर्च पे लगा दो, हर साल 500 करोड़ रुपए रिसर्च पे लगा दिए जाए।
और ये कौन लगाएगा? ये यूजीसी लगाएगा, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। कौन लगाएगा? University grant commission. अब हमें 500 करोड़ से क्या, हमें तो 500 रुपए मिल जाए हम एक महीना खुश रहते हैं ना। हमें तो ये भी नहीं पता 500 करोड़ में जीरो कितनी होती है। हम जैसे लोगों को 100-100 के 5 नोट मिल जाए ना, उसे इतनी बार गिनेंगे, इतनी बार गिनेंगे, एक नोट तो गिन गिन के फाड़ देते हैं। 500 की इतनी खुशी होती है, 100 का एक नोट तो फट ही जाता है, बेचारे 400 ही रह जाते हैं। हमें क्या पता 500 करोड़ क्या होता है। चलिए उसके बाद बस थोड़ा सा रह गया, दो कमेटीज और हैं। एक आई doctor Anil Kakodkar committee, doctor Anil Kakodkar committee, जिसको टेक्निकल एजुकेशन के लिए पहला बोला गया था कि टेक्निकल एजुकेशन के लिए इसको यूज करेंगे, और दूसरा इसने बोला था कि 2% है बजट का हर इंस्टीट्यूशन में रिसर्च के लिए होना चाहिए, 2% ऑफ बजट फॉर रिसर्च। ये इसकी बेसिक सी रिकमेंडेशन थी, ठीक है। इसने कुछ ज्यादा बोला नहीं, ये अभी अभी वाले अच्छे हैं, अभी वाले ये ना अच्छी कमेटीज हैं, इन्होंने ज्यादा कुछ बोला नहीं, नहीं तो कोठारी और एनईपी तो चुप ही नहीं होते। अरे बोलते ही जाते हैं, बोलते ही जाते हैं, खत्म ही नहीं होते, लेक्चर खत्म हो जाता है, चैप्टर खत्म नहीं होता, इतना बोलते हैं ये कर दो वो कर दो। हम अभी याद कर रहे होते हैं, अच्छा वुमेन एजुकेशन, अच्छा वुमेन एजुकेशन में क्या हुआ बोलो, एससी कैटेगरी, अच्छा सर एससी के बारे में लिखना, अच्छा एसटी, एसटी कैटेगरी के बारे में लिखना, अच्छा वो जो विकलांग बच्चे हैं उनको भी एजुकेशन देनी है, अच्छा योगा एजुकेशन की बात। अरे तो भाई इतने चैप्टर देने की जरूरत ही क्या है ना, एक बार लिख दो एजुकेशन फॉर ऑल।
है ना। जब सबको पढ़ाना ही है तो डायरेक्ट एजुकेशन फॉर ऑल कर दो यार, क्या इतना झंझट में पड़े हुए हो। चलिए, उसके बाद एक और कमेटी सेटअप की गई थी, केबी पवार कमेटी। कुछ और भी छोटी छोटी कमेटी है, वो आगे की किसी क्लास में करवाऊंगा। केबी पवार कमेटी, इस कमेटी का पॉइंट बस कुछ नहीं है, ट्रिपल पी की बात की गई थी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो ये ट्रिपल पी वाला जो फंडा है ये किसके बारे में बात करता है? इट टॉक्स अबाउट कि भाई एजुकेशन, Higher Education जो सेक्शन है उसमें ट्रिपल पी का कंसेप्ट होना चाहिए। ट्रिपल पी का मतलब पब्लिक प्राइवेट, मतलब भाई कि <clears throat> जो पब्लिक इंस्टीट्यूशन है उनमें भी प्राइवेटाइजेशन होनी जरूरी है। सलोनी, सरिता, सरिता, नेहा, खुशबू, श्याम, चिन्मयी, ब्यूटी, अनु, सुष्मिता, एसके, सविता, काजल, फरहान, रिचा, रमनदीप, सुखवीर, कंचन, रिया, बेनीवाल, भोलेनाथ, दवलीन, इक्षिता, कवित, ऋचा, प्रतिभा, किरण, सृष्टि, दीपिका, अर्चना, तुमपा, दीपक, रवि, नम्रता। देखो देखो कैसे जाग जाते हैं ना, एकदम से जाग जाते हैं जब इनके नाम लेने शुरू कर दो तो। देखो आज तुम कम आए हो ना, आज आज तुम कम आए हो, आज तुम 1200 बच्चे थे, कल हमें 1500 चाहिए, ठीक है। अभी तो पेपर इतना नजदीक आ गया, अभी तो कम से कम अपने सारे दोस्तों को लेके आया करो। अच्छा यार ये पेज कहां से दिखता, अच्छा यहां से था ना। चलो हम इसको रिवाइज करते हैं, ठीक है, फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। चलिए चलिए <clears throat> इसको रिवाइज करते हैं, जस्ट गिव मी 30 सेकेंड और मैं पूरा टॉपिक आपको रिवाइज करवा देता हूं।
Okay, let's start. Kothari commission के बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई 1968 की, जो फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी थी जिसमें नेशनल प्रोग्रेस की बात की गई थी, सेंस ऑफ कॉमन सिटीजनशिप की बात की गई थी, वैल्यू एजुकेशन को प्रमोट करने के बारे में बोला था। ये एक बहुत ही हिस्टोरिकल स्टेप्स था क्योंकि ये काफी कॉम्प्रिहेंसिव थी। उस टाइम पे हमारे प्राइम मिनिस्टर श्रीमती इंदिरा गांधी थे और ये बेस थी किसके लिए, Kothari. Kothari commission national education policy के लिए बेस बना था। और इसमें एक और चीज पे पॉइंट दिया था कि भाई क्लोज रिलेशन होना चाहिए किसमें, एजुकेशन और लाइफ ऑफ पीपल में। कल्टीवेशन ऑफ मॉरल वैल्यूज की बात की गई थी और यहां पर साइंस और टेक्नोलॉजी है उसकी जरूरत महसूस होना शुरू हो गया था। उसके बाद कंकरेंट लिस्ट है 1976 में आया था। इंडिया उस टाइम पे फेडरल सिस्टम था बट एजुकेशन के लिए नहीं था, और उस टाइम पे जो सेंटर होता था उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ और सिर्फ किसके लिए थी कि हम स्टैंडर्ड्स बनाएंगे 1976 से पहले। उसके बाद 1976 में एंट्री नंबर 25 आया, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट आई, सेवन शेड्यूल आया जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है, जिसमें बोला गया था कि एजुकेशन है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी किसकी, स्टेट और सेंटर की, तो दोनों मिलकर आगे बढ़ेंगे। उसके बाद एनईपी 1986 भाई सबसे ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव थी, इसके अलावा तो कुछ था ही नहीं, इसने सारे पॉइंट्स को कवर किया। 1986 में, 1985 में गवर्नमेंट ने रिव्यू किया एजुकेशन सिस्टम को और उन्होंने एक पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाया, एक रिपोर्ट दी जिसका नाम था चैलेंज ऑफ एजुकेशन और पॉलिसी प्रोस्पेक्टिव। इस रिपोर्ट का मेन पर्पस यह था कि इंडिया को आने वाली 21वीं शताब्दी के लिए तैयार करना। बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव थी, इसमें 24 चैप्टर थे, 10+2+3 का सिस्टम को इंप्लीमेंट कर दिया और जो 10 वाला सिस्टम था उसको 5 3 2 में डिवाइड कर दिया, 5 प्राइमरी के लिए, 3 सेकेंडरी के लिए, यहां पर प्राइमरी के लिए और 2 Higher Education के लिए। इसमें फिजिकल एजुकेशन की बात की गई, इसमें योगा की बात की गई, इसमें डीलिंकिंग डिग्री ऑफ जॉब्स की बात की गई थी। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का पॉइंट यह है कि अगर कुछ भी नहीं आता तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लगा के आ जाना, जिंगा लाला। Distance education, various vocational education, physical education, no discrimination, operation black board, mentally और फिजिकली चैलेंज बच्चों को एजुकेशन देनी है। नॉन फॉर्मल एजुकेशन की बात की थी, डिस्टेंस एजुकेशन की बात की गई थी, ओपन यूनिवर्सिटीज की बात की गई थी, रूरल यूनिवर्सिटीज की बात की गई थी, अर्ली चाइल्डहुड केयर की बात की गई थी, एससी एसटी ओबीसी एजुकेशन के बारे में बात की गई थी, वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में बात की गई थी और साइंटिफिक एजुकेशन के बारे में बात की गई थी। बहुत कॉम्प्रिहेंसिव थी, 180 गुण संपन्न एजुकेशन पॉलिसी थी ये। उसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को रिव्यू करने के लिए नेशनल आचार्य राममूर्ति कमेटी सेटअप की गई थी, जिसमें 1990 में रिपोर्ट दी थी towards an enlightened and human society, जिसने रिकमेंड किया गया था कि भाई एडिक्वेट फंड दो, कंक्रीट प्रोग्राम बनाओ SC ST tribal women education के लिए। इस पॉलिसी को साइड पे करते हुए एक और कमेटी बनाई गई थी उन्नीस सौ बानवे में, that is Janardhan Reddy committee, और उन्नीस सौ बानवे में ही प्रोग्राम ऑफ एक्शन को एस्टेब्लिश किया गया था। उसके बाद गनानम कमेटी सेटअप की गई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, जिसने एकेडमिक एक्सीलेंस के बारे में बात की गई थी, एन जो ग्रोथ थी डीम्ड यूनिवर्सिटीज की बढ़ती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी, जिनका पेट्रोल खत्म ही नहीं हो रहा था उनको साइड पे करने की बात की गई थी। मार्क्स को ग्रेड्स के साथ रिप्लेस कर दिया गया था ताकि बेइज्जती थोड़ी कम महसूस हो। उन्नीस में उस टाइम पे हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी थी, उन्होंने विद्या वाहिनी नेटवर्क को सेटअप किया गया, जिसके द्वारा उन्होंने बोला कि भाई यूनिवर्सिटीज को यूजीसी और सीएसआईआर को आपस में लिंक कर दिया जाए। उसके बाद सैम पिटोदरा कमेटी आई थी 2005 में, जिसको नेशनल नॉलेज कमीशन के नाम से भी दिया जाता है। उसने बोला था कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज है उनको बुलाओ, हम बहुत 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 वेट कर रहे हैं, प्लीज आ जाइए ना। रिड्यूस कर दिया जाए बर्डन एफिलिएटेड यूनिवर्सिटीज का। 2015 में इन्होंने बोला था कि इंडिया में 1500 यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, जो ख्वाब था और ख्वाब ही रह गया। उसके बाद यशपाल कमेटी बनाई गई थी, एक उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी और एक 2009 में आई थी। जो उन्नीस सौ तिरानवे वाली यूनिवर्सिटी थी वो स्कूल एजुकेशन के लिए था, तो उसका जो मेन पर्पस था वो लर्निंग विदाउट बर्डन के बारे में बोला गया था। 2009 में जो यशपाल कमेटी थी वो Higher Education के बारे में बात की गई थी, जिसने टू टीयर सिस्टम के बारे में बोला कि एक सुपर रेगुलेटरी बॉडी होनी चाहिए, जो सीएचईआर की मतलब कमीशन फॉर Higher Education और रिसर्च है कि मतलब सबको मिला दो और एक मिक्स सा एक मिक्स से ऑर्गेनाइजेशन बना दो। इन्होंने बोला था कि जो हर ऑर्गेनाइजेशन यूनिवर्सिटी है उसमें रिसर्च कंपलसरी होनी चाहिए। डीम्ड यूनिवर्सिटी तो उन्होंने बोला कि या तो होगी या नहीं होगी, ठीक है, ये होगी या नहीं होगी, या तो 100% यूनिवर्सिटी बना दो या उनको स्क्रैप बना दो, एक रेगुलेटरी बॉडी बना दो, नो डिस्क्रिमिनेशन होनी चाहिए फंडिंग में, स्कॉलरशिप दो बच्चों को ताकि अफोर्डेबल हो जाए एजुकेशन, सेट एंट्रेंस एग्जाम वगैरह के बारे में इन्होंने बात की। उसके बाद शर्मा जी की कमेटी आ गई, प्रोफेसर एम एम शर्मा थे, जिन्होंने एक्सपेंशन ऑफ टेक्निकल एजुकेशन को बोला था और इन्होंने आईआईएसईआर की बात की थी, Indian Institute of Science Technology Education and Research के बारे में बात की गई थी। इन्होंने बोला कि हर साल यूनिवर्सिटी यूजीसी 500 करोड़ लगा दो, जैसे बड़ा आसानी से बनता है 500 करोड़, हमें तो जीरो भी नहीं पता। अनिल ककोदर कमेटी सेटअप की गई थी जो टेक्निकल एजुकेशन के बारे में थी। इन्होंने तो कुछ ज्यादा बोला नहीं, इन्होंने बोला अगर तुम्हारा बजट 100 रुपए का है तो उसमें से 2 रुपए रिसर्च पे लगा दो। अच्छा, 2 रुपए लगाने मतलब 2% की बात की गई थी। और केवी पवार कमेटी थी जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बारे में बात कर रही थी। That's all for your pre independence and post independence. अब वीडियो जब एंड हो जाएगा ना, चुपचाप कमेंट करके चली जाइयो, ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग फीडबैक नहीं दोगे ना तो मैंने सेशन आने वाले डिलीट करवा देने। कल अभी देखो, एक तो 7 बजे मिलते हैं हम, 7 बजे मेरी प्रोफाइल में जाइए, एनरोल कर लीजिए, डीआई पढ़ेंगे, और कल शाम को 5 बजे पीपल एंड डेवलपमेंट पढ़ने वाले हैं, जिसमें आपको सबसे ज्यादा डर लगता है। तो पीपल और डेवलपमेंट के मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप लोगों को करवाऊंगा, मतलब क्लास में ही याद करवा दूंगा कुछ ऐसे टॉपिक। एक तो पढ़ेंगे एसडीजी और एमडीजी, ठीक है, उसको रिवाइज करेंगे अच्छे से, ठीक है जी।
चलिए आ जाओ, 40 मिनट के बाद मिलते हैं 7 बजे डीआई की क्लास के साथ। Thank you so much for joining me. अगर आप unacademy पे सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। आप लोगों के लिए ये जो <clears throat> कोर्सेज है वो ऑलरेडी शुरू हो चुकी हैं। इनवाइट कोड है, यही यूज करना जिससे आपको डिस्काउंट वगैरह मिल जाएगा। ठीक है बच्चे, thank you so much, God bless you. और इसी तरीके से पढ़ते रहिए, इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, जेआरएफ जरूर क्लियर होगा, बस कंसिस्टेंसी बनाए रखिए। Thank you so much, bye, take care.
Unacademy. Let's crack it.